Hello friends, this is C S Pushpam Chaurasia और दोस्तों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आपका लॉजिकल रीजनिंग का एक छोटा सा पार्ट जो जिसमें हम लोग नॉन वर्बल रीजनिंग के पार्ट को खासकर कवर करेंगे, क्योंकि दोस्तों एग्जाम पॉइंट से नॉन वर्बल रीजनिंग के ऊपर ज्यादा स्ट्रेस होगा because of non requirement of calci, pages, pens and all. So भैया आपके पास में यहाँ पर आपका नॉन वर्बल रीजनिंग का एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो कई बच्चों को कंफ्यूजन भी क्रिएट करता है, कई बच्चों के लिए डिफिकल्ट भी होता है, हम वो उसके शॉर्टकट्स देखेंगे और ये सारी चीजें आज हम लोग कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों जल्दी से रेडी हो जाइए, हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं आपके पास में नॉन वर्बल रीजनिंग का पहला कंसेप्ट जो है analytical reasoning, that is conditional based. Analytical reasoning मतलब भैया जब रीजनिंग देनी होगी, जब क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे तो भैया थोड़ी सी एनालिसिस तो आपको करनी पड़ेगी। एनालिसिस का मतलब है दिमाग चलाना होगा फास्टेस्ट वे में। सो बेटा analytical reasoning is a part and parcel of your this particular logical reasoning. Institute चाहता है कि आप लोग इस एनालिटिकल रीजनिंग के कंसेप्ट को अच्छे से समझ लेवे, आपका ब्रेन या आपका माइंड इस रीजनिंग को प्रॉपरली एनालाइज करे। Institute wants you to develop your mind in such an analytical way which should be very much helpful to you in future, uh, level of exams. So भैया इंस्टीट्यूट का जो लुकआउट है वो ऑफ कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आपको समझना होगा कि इंस्टीट्यूट हमसे चाहता है कि हम एग्जाम में ये वाले चैप्टर्स पे आने वाले क्वेश्चंस को फास्टेस्ट वे में थिंकिंग करें और जल्दी से उसके आंसर निकालें। लेकिन बेटा फास्टेस्ट वे में थिंकिंग करने के लिए एक दिन में तो नहीं हो सकता, मल्टीपल रिविजन्स, मल्टीपल प्रैक्टिसेस, तब जाके हम एक लेवल पे पहुंचते हैं जिसको हम एक्सपर्ट लेवल कहते हैं। तो चलो भाई हम लोग यहाँ पे थोड़े से कंसेप्ट डिस्कस करेंगे और बहुत सारे एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। सो दोस्तों हमारे पास में सबसे पहला conditional based analytical reasoning. Conditional based का मतलब है कि क्वेश्चन आएगा, उसमें कुछ कंडीशंस दी जाएंगी, उस कंडीशंस को पूरा करते हुए आपको अपना आंसर सिलेक्ट करना है। That is basically called as conditional reasoning. Clear? चलिए आइए देखते हैं। A team of five is to be selected from amongst the five boys. एक एग्जाम्पल के तौर पे उन्होंने कहा है कि भैया पांच लोगों की एक टीम को सिलेक्ट करना है, बराबर। A team of five is to be selected from amongst five boys, A B C D E and four girls, that is P Q R S. तो भैया नौ लोग हैं, पांच बॉयज है, चार गर्ल्स है, बॉयज है A B C D E और गर्ल्स है पी क्यू आर एस। तो ऐसे नाइन लोग हैं, उसमें से हमें पांच लोगों की एक टीम चाहिए। अब लेकिन इसमें कंडीशंस आ जाएंगी। Now let's see what are the conditions. So आपके पास में कंडीशन है A and S have to be together. तो भैया हमारे पास में अगर आप सिलेक्ट करना चाहते हैं तो ए और एस तो सिलेक्ट साथ में ही होंगे, वो टुगेदर ही रहना चाहते हैं, ठीक है भाई।
B cannot be put with R. P और आर आपस में बड़े झगड़ालू है, दोनों की आपस में जमती नहीं है, तो पी कहता है ए आर मैं तेरे साथ नहीं बैठूंगा, ठीक है भाई। D and Q cannot go together, C and E have to be together, R cannot be put with B. तो भैया ऐसी ऐसी खतरनाक कंडीशंस है। तो बताइए आपके पास में that is ये जो क्राइटेरिया अगर हम अप्लाई करें तो कितने टाइप के पॉसिबल सिलेक्शंस हो सकते हैं, बराबर। मतलब ये कंडीशंस आ गई। अब इसके ऊपर देखो कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आपको कंडीशन क्लियर हो गई, ए और एस जो है वो टुगेदर आने वाले हैं, पी और आर इनकी आपस में नहीं बनती, डी और क्यू इनकी भी आपस में नहीं बनती है, उसके बाद में सी और ई ये साथ होंगे और R cannot be put with B, साथ में आर के बी भी नहीं आ सकता। तो भैया इतने रिस्ट्रिक्शंस है, ऐसे तीन पेयर्स है जो एक दूसरे की शक्ल देखना पसंद नहीं करेंगे, हाँ, लेकिन उसी साथ में दो लोग, दो पेयर्स ऐसी है जो साथ में ही रहना चाहेंगे। तो भैया छोटे छोटे क्वेश्चंस देख लीजिए। If two of the members have to be boys, अगर दो बॉयज होने ही हैं, then the team will consist of, तो अगर दो बॉयज होने ही है तो टीम में कौन हो सकता है, ठीक है। तो भैया हमारे पास में ए बी, अब बॉयज होने हैं तो देखो एक तो आपके पास में ए होगा, तो एस को भी आपको लेना ही पड़ेगा गर्ल को, right. So A B S P Q, A D S Q R, B D S R Q and C E S P. तो भैया हमारे पास में दो मेंबर बॉयज होंगे, तो भैया the team will consist. Solution here we have if A is selected, तो भैया पांच बॉयज है ए बी सी डी, उसमें से अगर ए को सिलेक्ट कर लिया गया तो भैया हमारी ए भाई साहब सिलेक्ट हो गए, तो भैया गर्ल में से एस को भी सिलेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि बोला गया है क्वेश्चन में A and S to be together, पांच लोगों की टीम चाहिए, ए को अगर सिलेक्ट किया गया तो एस भी साथ में होंगी, तो एक बॉय एक गर्ल हो गया। If B is selected then R can not be selected, तो अगर बी को सिलेक्ट कर लिया गया तो आर को सिलेक्ट नहीं किया जाएगा, ये बात भी क्लियर हो गई है, बराबर। Now if D is selected, if D is selected then Q cannot be selected, hence A D S Q R and B D S Q R are wrong. तो भैया आपके पास में क्वेश्चन में बोला गया है कि आपके पास में डी और क्यू कभी नहीं आ सकता, तो आप इसी से देख के ऑप्शन को रिजेक्ट कर सकते हो। डी और क्यू कभी साथ में नहीं आ सकता, तो देखो आप बी ऑप्शन में देखो डी और क्यू है और यहां पर सी ऑप्शन में भी डी और क्यू है, तो इसका मतलब एक बात तो क्लियर हो चुकी है कि आपके पास में बी ऑप्शन और सी ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं आ सकता, that is quite sure. उसके बाद में आपके पास में बोला गया है That is D option. D option में देखा जाए तो आप देखो एस है और पी है, लेकिन आप जानते हैं बेटा जब जब एस आता है तो एस और A has to be together, ये बात बोली गई थी। तो बेटा जब एस और ए साथ में आना चाहिए, बट डी में तो एस है बट ए ऑप्शन, अ, मतलब ए है ही नहीं, मतलब सी भी डी भी रिजेक्ट हो गया। Correct answer should be A, जिसमें हमारे पास में that is a और एस की पेयर बनती है, साथ साथ में हमारे पास में डी और क्यू साथ में नहीं है, that's how. सो जो कंडीशंस दी गई है पहले आप उसे ऑप्शंस में चेक करें। तो अब मैं ये पहले क्वेश्चन से आपको एक शॉर्टकट ट्रिक बताने जा रहा हूं। क्या करना चाहिए, अगर ऐसा कंडीशनल एनालिसिस आता है तो बच्चे लोग पहले कंडीशंस को ऑप्शंस में देखें, क्या वो कंडीशंस रिलेटेड ऑप्शन है। जैसे कि बोला गया था डी और क्यू साथ में नहीं हो सकते, तो ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी देखते बराबर रिजेक्ट, क्योंकि उसमें डी और क्यू साथ में आ गए। तो कभी भी पूरा क्वेश्चन पढ़ने से अच्छा मतलब आप जो कंडीशंस दी गई है उसके ऑप्शंस को आप रिवर्स वर्किंग करके रिजेक्ट करते जाइए। जो ऑप्शन हमारी कंडीशन पूरी नहीं कर रहा वो रिजेक्ट करेंगे, जो बचे हुए ऑप्शंस होंगे उसमें से कोई एक सिलेक्ट होगा। क्लियर है गाइस? तो बेटा आपके पास में इस तरीके का लुकआउट होना चाहिए, बराबर। चलो आते हैं सेकंड वाले क्वेश्चन पे देखने के लिए। If R be one of the members, अगर आर एक मेंबर है तो आप देख सकते हो कि अगर आर एक मेंबर है तो आप कंडीशंस पे चले जाओ। आर अगर मेंबर है तो आर के साथ में पी नहीं आ सकता, तो यहां पे पी नहीं आ पाएगा। आर के साथ में बी भी नहीं आ सकता, तो बी भाई साहब भी नहीं आ सकते, क्योंकि क्वेश्चन में बोला गया है P and R cannot go together, B and R cannot go together, these are the two important conditions with R. तो अगर आर आना है तो पी भाई साहब भी बेचारे नहीं आ पाएंगे और बी भाई साहब भी बेचारे नहीं आ पाएंगे, क्योंकि ये दोनों भाई साहब नहीं आ पाएंगे तो ऐसे ऑप्शंस को रिजेक्ट कर दीजिए जिसमें पी और बी है। तो भाई हमारे पास में आर के साथ में पी आ सकता है क्या? जी नहीं। तो बेटा आपके पास में जो आपका पहला ऑप्शन है, देखो उसमें पी दिख रहा है, तो पहला ऑप्शन रिजेक्ट, ए ऑप्शन गया, क्योंकि आर के साथ में पी बिल्कुल नहीं आ सकता। अब देखो भैया बी वाला भी कोई ऑप्शन है क्या? आ, नहीं, बी वाला तो कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है, ठीक है। Now if R is to be one of the member, तो अगर भैया आर अगर कोई एक मेंबर है तो उसके साथ में क्या हो सकता है? अब देखो यहां पे दिया हुआ है क्यू एस ए डी, ये तो वही बात हो गई, डी और क्यू साथ में आ गए, ओहो बी ऑप्शन भी रिजेक्ट, क्योंकि डी और क्यू साथ में नहीं आ सकते, ठीक है। फिर आपके पास में बेटा P S C E, C और ई साथ में हाँ आ सकते हैं, पी और एस, लेकिन एस के साथ में तो ए का आना कंपल्शन है भाई, तो यहां पे आपके पास में सी ऑप्शन में ए नहीं है करके वो भी रिजेक्ट। तो बचता है बेटा हमारे पास में डी ऑप्शन, जिसमें आप देखते हो ए के साथ में एस है, सी के साथ में ई है और आर तो हमारे पास ऑलरेडी है ही, तो इसका मतलब हमारा करेक्ट आंसर होगा बेटा डी ऑप्शन।
Got it? तो आपने देखा कि हमने कितने कम टाइम में सेकेंड क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। बस खाली जो कंडीशन गिवन है वो कंडीशन आपको अप्लाई करते यूज करते आनी चाहिए। Got the point? चलो ठीक है, चलते हैं नंबर थ्री के ऊपर। If two of the members are girls and D is one of the member, तो भैया दो गर्ल्स है बराबर, और डी अगर एक मेंबर है, the members of the team of other than D are, तो डी के अलावा और कौन होंगे? तो वैसे तो पाँच लोग आने चाहिए। हमारे पास में डी को ले लिया गया। अब डी से जुड़ी हुई कंडीशन क्या है? डी से जुड़ी हुई कंडीशन है कि भैया वो क्यू को नहीं एडजस्ट करता। क्या नहीं करता बेटा? क्यू को एडजस्ट नहीं करता। तो भैया यहाँ पे जो ऑप्शन में क्यू होगा उसे रिजेक्ट कर दो। आप दे सकते, देख सकते हैं बेटा कि आपका ए ऑप्शन में क्यू है, रिजेक्ट, बी ऑप्शन में क्यू है, रिजेक्ट, क्योंकि आप देख रहे हो डी को सिलेक्ट किया गया है बट क्यू उसके साथ में कभी नहीं आ सकता, इसलिए ए और बी देखते बराबर रिजेक्ट हो गए। बड़ा आसान। अब सी और ई में से एक बात है। अब देखते हैं भैया सी और ई में, सी और डी में कौन सा ऑप्शन होगा? तो भैया हमारे पास में ए और एस, ये बात बराबर है, ए और एस साथ में होने चाहिए। सेम वे अगर आप डी ऑप्शन में देखें तो एस है लेकिन ए नहीं है, क्योंकि लेकिन ए और एस तो साथ में ही जाएँगे भाई, इसका मतलब डी ऑप्शन भी रिजेक्ट, सी एन ऑप्शन आपका सिलेक्ट होगा क्योंकि वो बाकी तमाम कंडीशंस पूरी कर रहा है। समझ में आया मेरे बच्चों? तो बेटा ये है आपके पास में आपका ऑप्शन नंबर सी जो कि कर थ्री करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है गाइस? तो ये था बेटा आपके पास में आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। तो ये है एनालिटिकल रीजनिंग कंडीशन बेस्ड। तो आपको एग्जाम पॉइंट्स, मैं ये नहीं कह रहा कि यही क्वेश्चन आएगा, हाँ बट ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। कंडीशन बेस्ड का मतलब है हमें कोई ग्रुप करना है, कोई सिलेक्शंस करने हैं, किसी की अरेंजमेंट्स करनी है, बट उसमें कुछ कंडीशंस गिवन है, उन कंडीशंस को हमें पूरा करते हुए आंसर टिक करना है। तो भैया कंडीशंस देखो कि जो कंडीशन आपके गिवन ऑप्शंस में नहीं बैठ रही है उस ऑप्शंस को रिजेक्ट कर दो पहले। इसमें सिलेक्ट करने के पीछे नहीं जाना, रिजेक्ट करने के पीछे पहले आपको उन ऑप्शंस को हटा देना है कि जो कंडीशंस में नहीं बैठ रहे, क्योंकि वो आसान है। मैं आपको तरीका बता रहा हूँ एग्जाम में शॉर्टकट कि भाई जो कंडीशंस दी हुई है जिस ऑप्शन में नहीं बैठेंगी उसे पहले आप रिजेक्ट कर दो, क्योंकि रिजेक्ट करना बड़ा आसान हो जाएगा, क्योंकि कौन सा सिलेक्ट करना उसमें बहुत ज्यादा टाइम जाएगा आपको देखने के लिए। तो इसमें जो आखिरी में बैलेंसिंग फिगर बचेगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है बच्चों? तो ये है condition based analytical skill, right. चलो चलते हैं दोस्तों, अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस पे जिसका नाम है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन का मतलब भैया आप क्लासीफाई करिए, एक जैसी चीजों को अलग करें, जो नहीं काम का उनके जैसा नहीं है उसको अलग करें। That means बचपन में याद है हमें स्कूल में पूछा था ऑड मैन आउट, बस ये ऑड मैन आउट की तरह है, ऑड मैन आउट का ही है ऐसा नहीं है, ऑड मैन आउट के जैसा ही टाइप का ये क्वेश्चन है। क्लियर है गाइस? सो क्लासिफिकेशन में क्या होगा? Classification means to assort the item of a given group On the basis of certain common quality they possess and spot the odd man out. तो भैया जिसमें सिमिलैरिटी है या कॉमन क्वालिटी है उनको एक जगह पे लाए और बचे हुए को जो रह गया, जो अनकॉमन है, उसे आप सिलेक्ट करें। मतलब जैसे ऑड मैन आउट की बात होती है बस वैसा ही। क्लियर है बच्चों? चलो आते हैं बेटा यहाँ पर हमारे पास में कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, फटाफट चलेंगे और हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। क्लियर है गाइस? चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले आता है बेटा example number one, choose the odd one, और आपके ऑप्शंस है हॉर्स, लॉयन, जिराफ, चीता, पांडा। तो बताइए भैया हमारे पास में यहाँ पे हॉर्स और ये सब जो एनिमल्स दिए हैं इसमें से ऑड मैन कौन सा है? तो कुछ बच्चे पहले सोचेंगे कौन से कौन से एनिमल्स है भैया जो वेजिटेरियन है, कौन से एनिमल नॉन वेजिटेरियन है। नॉन वेजिटेरियन वाला ऐसा नहीं है, फिर तो जिराफ भी वेजिटेरियन है भाई। यहाँ पे देखा जाए तो लॉयन, जिराफ, चीता और पांडा ये सब कहाँ रहते हैं? जंगल में, हवेली में, जहां पर भी हो। और हमारे हॉर्स भाई साहब, ये भाई साहब हमारे घर में भी पाए जाते हैं। तो भैया हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं कि बाकी सब जो है वो बाहर वाले वाइल्ड एनिमल्स है, और हमारा जो हॉर्स है वो तो हमारी हवेली में भी रहता है। आओ कभी हवेली पे तो हो। यहाँ पर हमारे पास में हॉर्स is an exception, आपका करेक्ट आंसर होगा that is a odd man out, क्योंकि आप देख सकते हैं all others are wild animal because they live in jungle और any other, they, they are not pet animals basically, right. ठीक है, नाउ आता है आपके पास में example number two. Example number two आपसे कहता है बच्चों choose the odd one. 17 28 64 13 31 343 441। अब भैया यहां पर तो भाई मैथमेटिकल खेल है, वैसे तो इसमें कैल्सी का थोड़ा बहुत यूज करना पड़ जाएगा, लेकिन बच्चों को अगर याद होगा तो आप देख सकते हैं कि भाई आपके पास में 17 28 ये भी हमारे पास में <clears throat> एक क्यूब होता है, 64 is again a cube, उसके बाद में 1331 is again a cube of someone, 343 is a cube. मतलब ये ऐसे फिगर्स है कि कोई बेसिक नंबर के क्यूब्स हैं। लेकिन 441 अगर हम देखें तो ये किसी नंबर का कोई क्यूब नहीं होता। लेकिन ये क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें थोड़ा बहुत कैल्सी का यूज है, बट हल्का फुल्का। लेकिन एक्सपेक्टेड है कि इंस्टीट्यूट कैल्सी वाले क्वेश्चंस नहीं पूछेंगी, तो इसको हम सोचते हैं कि नहीं पूछा जाएगा ऐसे टाइप वाला। लेकिन हाँ, स्क्वायर तो पूछा जाएगा कम से कम, क्योंकि स्क्वायर वाले फिगर तो बच्चों को मुंहजबानी याद होते हैं। तो भैया इस तरीके से हमारे पास में ऐसे भी टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। हम इस क्वेश्चन को बोल रहे आएगा ऐसा नहीं है, इस टाइप का स्क्वायर वाला क्वेश्चन जो इसमें कैल्सी का यूज ना हो ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। गॉट the point? चलिए ठीक है, तो आता है next question, example number three. Iron, Mercury, copper, zinc, aluminium. आप देख सकते हैं सभी जो हमारे पास में अलग अलग मेटल्स या मिनरल्स जो भी आप बोलो, लेकिन आप देख सकते हैं कि मर्क्यूरी जो होता है वो थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में होता है, बाकी सब जो है वो सॉलिड फॉर्म में है। तो आपके पास में करेक्ट ऑड मैन आएगा बेटा बी, that is mercury. कुछ बच्चे कहते हैं मर्क्यूरी, मर्क्यूरी, बस ठीक है, क्लियर है। चलो ठीक है, आते हैं हमारे पास में नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस। क्लासिफिकेशन या ऑड मैन तो हमने देख लिया, अब आते हैं नेक्स्ट टाइप के क्लोज क्वेश्चंस हमारे पास में। <clears throat> आगे जाएंगे। Four of the following five are alike in certain way और form a group, which one of that does not belong to that group. तो अलग टाइप के क्वेश्चंस मतलब है तो वैसे ऑड मैन के, बट अलग कैटेगरी में हम जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने आता है बेटा, that is <clears throat> badminton, table tennis, lawn tennis, lawn tennis बोलो या लॉन में खेलते हैं मे बी। उसके बाद में आता है बेटा हमारे पास में हॉकी, और फिर आता है रग्बी। तो भैया यहाँ पे अगर आप देखें तो सभी को खेलने के लिए आपको बैट लग रही है या स्टिक लग रही है। बैडमिंटन के लिए you have a small bat, table tennis के लिए भी आपके पास में, बैडमिंटन के लिए तो आपके पास में रैकेट रहेगा, then उसके बाद में टेबल टेनिस के लिए स्मॉल बैट है, लॉन्ग टेनिस के लिए you have a racket, but hockey, hockey के लिए आपके पास में स्टिक है। रग्बी के लिए आपके पास में कोई स्टिक या रैकेट नहीं होता, वो तो आप जाहिर सी बात है हाथ से ही खेलते हैं। Rugby you know that ball पकड़ के भागना है, और दूसरे क्या मतलब फुटबॉल की जगह पे रग्बी, फुटबॉल के जैसा फुटबॉल में पैर से मारते हैं और उसमें हाथ से मारते हैं, क्लियर है, हाथ से फेंकते हैं। तो बेटा आपके पास में rugby is your correct answer. Next question है बेटा हमारे पास में number two, four of the following five and so and so, सबका जो ऊपर का हेडिंग है वो तो वही रहेगा, that will not be a different part. So आपके पास में आएगा बेटा मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री, आर वेंकटरमन, राजीव गांधी, पीवी नरसिम्हा राव, सारे नाम हमारे लिए सुने हुए हैं, लेकिन बेटा सब के सब हमारे प्राइम मिनिस्टर्स हैं सिवाय एक के जो है हमारे that is C Venkataraman जी। ये प्राइम मिनिस्टर नहीं थे कभी, ये प्रेसिडेंट थे, इसलिए ये ऑडमैन में चले गए। क्लियर है गाइस, एकदम सिंपल था। अब बच्चों को अगर यही नहीं मालूम होगा कि कौन पीएम था और कौन प्रेसिडेंट था, तो भाई अब ये तो जनरल नॉलेज वाली बात है, तो किस्मत समझो कि हमें जो जीके है वही क्वेश्चन आए तो अच्छी बात है, है ना, ठीक है ना। उसके बाद आता है बेटा question number three. Question number three हमारे पास में है Lima, Wellington, Cairo, Cuba and Kingston. Sir ये सब तो क्या है, लीमा मतलब हम तो लिमका सुन रहे थे, ऐसा नहीं है बेटा। ये सारी चीजें क्या है, यहाँ पे हमारे पास में ये सब जो है ये कोई कंट्री नहीं है, लेकिन क्यूबा is a country, ये तो आप जानते होंगे एटलीस्ट। सर क्यूबा हमने कहाँ सुना है? क्यूबा तो बेटा तुमने फास्ट एंड फ्यूरियस में सुना होना, अगर आप फास्ट एंड फ्यूरियस देखी ही नहीं हमने तो बेटा कोई बात नहीं है, अब उसके लिए जनरल नॉलेज ही बाकी है। सर हमको तो इंडिया के स्टेट के कैपिटल ठीक से नहीं पता, ये फॉरेन कंट्रियों के कैपिटल कहाँ से ध्यान में रखेंगे हम? बेटा वो अब इंस्टीट्यूट अगर एक्सपेक्ट कर रहा है कि आपको वो जनरल नॉलेज रहे, मतलब आपको किसी कंट्री का नाम मालूम रहे तो आप सीएस बनने के लायक हो, अगर ऐसा इंस्टीट्यूट एक्सपेक्ट कर रहा है तो बेटा उसके लिए तो हम कुछ नहीं कर पाएँगे। क्लियर? बट बेटा ये इंस्टीट्यूट ने सिलेबस में क्वेश्चन इस टाइप का दिया है, इस क्वेश्चन के थ्रू हम ये बताना चाहते हैं कि ऐसे टाइप का जीके बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकता है। अब ये समय तो है नहीं कि आप जाके जनरल नॉलेज की बुक पढ़े, वो तो आप मत पढ़िए। जो बचपन से लेके अभी तक जितना आपने आपके सराउंडिंग्स में ऑब्जर्व किया, सुना, नॉलेज लिया, तो जनरल नॉलेज आपका जो है वो उतना ही रहेगा। थोड़ा बहुत पढ़ने से हल्का फुल्का बढ़ेगा, that's it. उसके ऊपर आया तो भी एक आधा क्वेश्चन जीके बेस्ड आएगा, अदरवाइज नहीं। क्लियर? तो आप जो है इन्हीं क्वेश्चंस को रिवाइज करेंगे, that would be better for you, right. चलिए ठीक है, चलते हैं आगे। क्यूबा एक कंट्री है, बाकी सब अलग अलग कंट्रीज के कैपिटल्स है, राइट। मतलब बाकी सब ऑप्शन दिल्ली जैसे हैं, क्यूबा इंडिया जैसा ऑप्शन है। समझ में आ गया आपको, राइट। आता है नंबर फोर, पहला ऑप्शन है ग्राउंड नट। ग्राउंड नट सब जानते हैं, मूंग फड़िया। Then उसके बाद में आता है क्यूमिन, किकरमन, किनेमन है, then paper है, then clove है। अरे भाई ये cumin, cinnamon, pepper and clove, ये सब के सब हमारे पास में मसाले हैं, मसाले, गरम मसाले, है ना। और ये ग्राउंड नट ये गरम मसाला नहीं है भाई, ये तो हमारी मूंगफली तो हम ऐसे ही खा लेते हैं। तो भैया हमारे पास में ground nut is odd man out, वो कोई मसाला नहीं होता। Spices, ground nut is not a part of spice, या but other things like cumin, cinnamon, pepper, clove, these are all spices. तो इसलिए हमारे पास में जो राउंड ये जो है हमारा ऑड मैन आउट है वो ग्राउंड नट है। सर सर ये जो स्पाइसेस है इसके तो हमें हिंदी में ना मालूम है, लेकिन उसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं हमें नहीं पता। वो तो पता होना चाहिए कि हर एक स्पाइसेस को हम लोग या वेजिटेबल्स को या फ्रूट्स को इंग्लिश में क्या कहते हैं। सो ऑफ कोर्स क्योंकि एग्जाम में तो आपका इंग्लिश में पेपर आने वाला है भाई। क्लियर? चलो नेक्स्ट आता है number five. Four of the following five are alike in a certain way and so form a group. Which is the best, uh, which is the one that does not belong to that group. तो भैया यहां पर ऑड मैन को ढूंढ के निकाला जाए। 1936, ठीक है। उसके बाद में आता है 2916, 2304, थ्री थ्री सिक्स फोर और फिर टू सेवन फोर फोर। अब भैया ये तो हमारे पास में जाहिर सी बात है कि ये कैल्सी वाला क्वेश्चन हुआ, इसे सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं, लेकिन एग्जाम में तो कैल्सी के बिना सॉल्व नहीं हो पाएगा। वही सारे नंबर किसी के क्यूब रूट होंगे या तो स्क्वायर रूट होंगे, मतलब आपको क्यूब रूट स्क्वायर रूट्स निकालने हैं, सब के सब स्क्वायर रूट होंगे, कोई तो एक क्यूब होगा या सबके सब क्यूब वाले होंगे, कोई एक स्क्वायर रूट होगा, जो एक अलग होगा वो आपका ऑड मैन होगा। ये टाइप का क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं, ये उसी टाइप का रिपीट टाइप का क्वेश्चन है, that is nothing to big deal, उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बट कैल्सी का यूज होने की वजह से ऐसे टाइप का हार्ड क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ना दे तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि आप ऐसे भी कैल्सी कहाँ से यूज करोगे। क्लियर? सो बेटा आपके पास में that is यहाँ पे जो <clears throat> बोला गया है two seven four four option number five, ये बोल रहे हैं कि ये फोर्टीन का क्यूब है, बाकी सब जो है वो किसी ना किसी के स्क्वायर है। अब कुछ बच्चों को तो टेन ट्वेल्व तक फिफ्टीन तक के स्क्वायर याद नहीं है, तो आगे के स्क्वायर कहाँ से याद रहेंगे। मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि वो आए अभी भी, क्योंकि ऑफकोर्स जाहिर सी बात है कि अपना वो mathematics is not the main part, right. So ये क्वेश्चन नंबर फाइव को आप इग्नोर कर सकते हैं एग्जाम पॉइंट से, बट ऐसे टाइप का आ सकता है, तो you can have in your mind कि such type of questions can be asked. तो ऐसे क्वेश्चंस को सोचना कैसे होगा, ठीक है। नाउ आपके पास में अगला क्वेश्चन में पाँच ऑप्शन सामने आते हुए, butterfly, crow, pigeon, parrot, peacock. अब ये इसमें तो किसी को भी डाउट नहीं होना चाहिए, सभी बर्ड्स है, लेकिन butterfly is not a bird, is an insect. Butterfly जो है वो कीड़े मकोड़ों की कैटेगरी में आता है, और जो पशु पक्षियाँ हैं, पक्षियाँ खास करके बर्ड्स, वो बाकी सब बर्ड्स है, crow, pigeon, parrot and all. So आपके पास में बटरफ्लाई ऑड मैन हुआ, because butterfly is nothing but odd man out, like insect, right. Number seven, four of the following five and so and so. So pelvis, fibula, vertebra, skull, appendix. नाम तो आप समझ गए कि ये सब बॉडी के पार्ट्स है, लेकिन अब बॉडी के पार्ट्स में आप देख सकते हैं पेल्विस, फिलुबा, फिबुला, वर्टिब्रा, then उसके बाद में स्कल एंड अपेंडिक्स। तो भैया हमारे पास में सारे स्कल, स्कल का मतलब एक हड्डी को कहते हैं, स्कल जो होता है खोपड़ी, तो एक्चुअली में वो हड्डी होती है, लेकिन अपेंडिक्स जो है वो हड्डी नहीं होती, it's a body organ. तो ये तो समझ में आ गया कि बाकी सब ऑर्गन्स होंगे या तो फिर बाकी सब हड्डियाँ होंगी। तो आप देख सकते हैं भैया वर्टिब्रा, ये भी आपने सुना होगा हड्डी का नाम है, तो भैया स्कल हड्डी है, ये हड्डी है, तो बाकी सब भी पेल्विस और ये हड्डियाँ होंगी। सिर्फ हमारे पास में अपेंडिक्स जो है ये ऑर्गन है, तो इसे हमें सिलेक्ट करना होगा। सर हम कभी समझ में नहीं आ रहा, कभी हम मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं इंजीनियर बन के, तो कभी हम बॉडी पार्ट्स बन रहे डॉक्टर बन के, तो हम क्या कर रहे हैं, हम हमारे कॉमर्स का क्यों नहीं कुछ पढ़ रहे हैं? बेटा इंस्टीट्यूट में odd man out GK based है, ऐसा इसमें कोई कॉमर्स साइंस वाला पार्ट नहीं है, राइट। ठीक है, चलो नेक्स्ट आता है number eight, four of the following so and so. So ginger, ginger मतलब जानते हैं, right, onion, beetroot, coriander and potato.
क्या होना चाहिए? जिंजर, ओनियन, बीटरूट, पोटैटो और कोरिएंडर। आप देख सकते हैं कोरिएंडर जो रहेगा बेसिकली एक तरीके से वो क्या है, वो जो सांबर हम कहते हैं खारी खास बात, तो वो एक तरीके से पूरा झाड़ ही होता है। सांबर लगता है पूरा की पूरा हम तोड़ लेते हैं, स्टेम होती है, स्टेम झाड़ की एक स्टेम होती है, सांबर वही होता है, that is a coriander. लेकिन जो जिंजर है वो कोई स्टेम नहीं, वो स्टेम वो एक तरीके से फ्रूट होता है, ठीक है, लेकिन आप उसे फ्रूट कैटेगरी में कई बार कहते नहीं हो, बराबर। तो जिंजर, ओनियन, बीटरूट और पोटैटो ये सब अलग कैटेगरी में है, ये कोई स्टेम नहीं है, ये तो आप जो झाड़ होता है उसका ये फ्रूट है या तो स्टेम है, लेकिन आपके पास में कोरिएंडर पूरा की पूरा मॉडिफाइड स्टेम है। क्लियर है गाइस? तो आपके पास में करेक्ट आंसर होना चाहिए कोरिएंडर। सर यहाँ पे बड़ा थिन लाइन ऑफ डिफरेंस है, मतलब डिफरेंस बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, थोड़ा सा छोटा सा डिफरेंस देख के ही ये एनालिसिस किया जाता है। बिल्कुल बेटा, तो बेटा हमारे पास में यहाँ पर कोरिएंडर वाला ऑप्शन हम सिलेक्ट करेंगे। भगवान करे जो हम लोग क्वेश्चंस पढ़ रहे हैं ऐसे ही कुछ एग्जाम में आ जाए पढ़े लिखे तो वो एकदम बोनस मार्क हो जाते हैं, बस को टिक करने की देरी होती है। क्लियर? <clears throat> आता है नंबर नाइन, आपके ऑप्शन है snake, frog, rat, mongoose, tortoise. इसका आंसर बड़ा ही आसान है बच्चों, वो है स्नेक। क्यों सर? क्योंकि आप देख सकते हैं फ्रॉग, बराबर, फ्रॉग जो होता है, अच्छा ये भी एक बात हो सकती है कि सर देखो फ्रॉग है ना उसके पैर होते हैं, रैट है उसके भी पैर होते हैं, मुंगूस के भी पैर होते हैं और टॉर्टाइस के भी पैर होते हैं। सर स्नेक के तो पैर ही नहीं होते। हाँ ये भी आप बोल सकते हो करके स्नेक है। या फिर अदर वे राउंड अगर आप देखें तो फ्रॉग, रैट, मुंगूस, टॉर्टाइस ये सब में पॉइजन नहीं होता, बट ये कोई करेक्ट क्लासिफिकेशन नहीं है, कोई कई बार मुंगूस में भी पॉइजन होता है, कई बार स्नेक में पॉइजन नहीं भी होता है, बराबर। तो उसके भी अलग अलग टाइप्स होते हैं। तो जनरल प्रिजम्पशन तो यही है कि स्नेक में पॉइजन होता है। तो इंस्टीट्यूट ने तो एक्सप्लेनेशन दिया है कि snake is the only poisonous animal, but snake के पैर नहीं होते हैं, बाकी सबके पैर है, तो that can be a better particular answer. Clear है बच्चों? चलो ठीक है, चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। Italy, Europe, Greece, Poland, Spain, इसका बड़ा ही आसान सा जवाब होगा, that is number two Europe, क्योंकि यूरोप एक कॉन्टिनेंट है, बाकी सब कंट्रीज है। उल्टा यूरोप के अंदर वो सब आते हैं, Italy, Greece, Poland, Spain, got it. तो भैया आपके पास में ये चीज ध्यान रखनी है कि आपका जो आंसर होगा वो होगा Europe, because Europe is basically a continent. Clear है गाइस? चलो ठीक है, चलते हैं आगे। चलेंगे दोस्तों अब हम लोग हमारे नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस देखने के लिए। तो अभी हमने बेटा क्लासिफिकेशन वाले क्वेश्चंस देख लिए, एनालिटिकल कंडीशनल बेस्ड एनालिसिस देख लिए। अब हम चलने वाले हैं बच्चों next completion of incomplete pattern. ये एक आई ट्विस्टिंग क्वेश्चंस होते हैं, इनके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या होंगे, राइट। यहाँ पे आपको एग्जाम में कोई एक डायग्राम दी जाएंगी, क्वेश्चन में क्या दी जाएंगी, डायग्राम। वो डायग्राम थोड़ा सा इनकम्प्लीट रहेगा, मतलब कोई तो डिजाइन से वो डायग्राम फ्लो होते जा रही होंगी और थोड़ा सा पार्ट इनकम्प्लीट छोड़ दिया जाएगा। आपको पूछा जाएगा कि बताइए वो इनकम्प्लीट पार्ट जो छूट गया है वहां पे क्या आएगा या कौन से टाइप की डिजाइन आएंगी फ्रॉम the given options. तो आपके पास में जो गिवन ऑप्शंस है उसमें से कौन सी डायग्राम उसमें बैठूंगी वो आपको सिलेक्ट करना है। मतलब अल्टीमेटली आई ट्विस्टिंग वाला खेल है। कौन सा खेल है बेटा? आई ट्विस्टिंग वाला खेल है। तो चलो भैया देखते हैं आई ट्विस्टिंग वाला खेल देखने के लिए। सो, यहां पर हमारे पास देखते हैं क्वेश्चन में क्या गिवन होगा। In this given completion of incomplete pattern verbal reasoning questions, a figure or a network of matrix containing arrangements of figures taking after the specific sequence or pattern is given. तो भैया हमारे पास यहाँ पे बोला गया है कि आपके पास में कोई तो गिवन पैटर्न दिया जाएगा। अच्छी बात है भाई दो। Then उसके बाद में in which section the most, the most part a quarter is left blank. तो भैया लेकिन एक चौथाई हिस्सा उस डायग्राम का वन फोर्थ पार्ट ब्लैंक छोड़ दिया जाएगा। Contenders need to choose the one which best fits the blank space of the problem figure to finish the original pattern. लेकिन जो पार्ट ब्लैंक छोड़ दिया गया वहां पे किस टाइप का डिजाइन फिट बैठेगा वो आपको ऑप्शंस में से चूज करके लगाना है। मतलब एक तरीके से कोई तो ड्राइंग होंगी जिसके अंदर कोई छोटी मोटी डिजाइन होंगी, उस डिजाइन से मिलता जुलता वन फोर्थ पार्ट चार ऑप्शंस में दिया जाएगा, करेक्ट वाला आपको चूज करके वहां फिट करना है ताकि वो डायग्राम कंप्लीट हो सके। क्लियर? सो बेटा यहाँ पे आई ट्विस्टिंग वाला खेल है, बड़े ही बारीक तरीके से आपको सारे ऑप्शंस को ऑब्जर्व करना होगा ताकि आपके पास में गिवन जो क्वेश्चन की डायग्राम है वो मिल जाए। क्लियर है बच्चों? चलिए ठीक है, चलते हैं हम लोग आगे। सबसे पहले एक एग्जाम्पल देखने के लिए। तो बच्चों यहां पर आपके पास एक एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है। एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि एक डायग्राम है, चार बॉक्सेस है, तीन बॉक्सेस दिए गए हैं, एक में क्वेश्चन मार्क दिया गया है, बराबर। जो क्वेश्चन मार्क दिया गया है वहां पे कैसा डायग्राम आएगा चारों ऑप्शन में से सिलेक्ट करके बताएं। तो बेटा पहले हम हमारा वो जो चौथा बॉक्स खाली पड़ा है उसकी डायग्राम बना लेते हैं रफ में। तो भैया यहां पर आप देख सकते हैं कि जो बॉक्सेस है सभी रस्सियों से बंधे हुए हैं, दो दो रस्सियां निकल रही है, दो दो स्ट्रिप्स। तो आपके पास में जो अंदर के बॉक्सेस है उनका शेप स्क्वायर है, लेकिन वो सीधा स्क्वायर नहीं है, टिल्टेड है, टेढ़ा स्क्वायर। मतलब दो टाइप के स्क्वायर है, ये देखो इसे सीधा स्क्वायर, उसके बाद में ये टेढ़ा स्क्वायर। तो आपके पास में जो क्वेश्चन में डायग्राम है उसमें टेढ़ा स्क्वायर है। तो भैया यहां पर हमारे पास में जो स्क्वायर बनना चाहिए वो कौन सा बनना चाहिए भाई? वो बनना चाहिए थोड़ा टेढ़ा वाला स्क्वायर, बरोबर। कौन सा स्क्वायर? थोड़ा टेढ़ा वाला स्क्वायर। तो आपके पास में आप देख सकते हैं ऑप्शंस में ऑप्शन नंबर सी और डी जो है वो रिजेक्ट होते हुए, क्योंकि सी और डी में नॉर्मल स्क्वायर है, आपको टिल्टेड स्क्वायर चाहिए था, तो आपका सी और डी रिजेक्ट हो गया। अब ए और बी में झगड़ा है, अब ए और बी में अगर हम देखें तो आपके पास में ऑप्शंस में जो स्ट्रिप्स निकल रही है स्क्वायर के पास, क्वेश्चन में देखो तो एक स्ट्रिप जो है कनेक्शन है वो स्ट्रेट लाइन है और दूसरा जो कनेक्शन है वो कर्व लाइन है। तो हर एक बॉक्स को दूसरे बॉक्स से जोड़ने के लिए दो लाइनें निकल रही है, एक स्ट्रेट लाइन है और एक कर्व लाइन है। तो मुझे वो ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा जो स्ट्रेट लाइन एक होनी चाहिए, कर्व लाइन एक होनी चाहिए। तो आपके पास में ऑप्शंस दिए गए हैं ए और बी में, आप देख सकते हो ए ऑप्शन रिजेक्ट होता हुआ, क्योंकि ए ऑप्शन के जो स्ट्रिप्स है वो कॉर्नर में जाके मिल रहे हैं, जबकि वो कॉर्नर में नहीं लाइन के बीच में मिलना चाहिए यहां पर। तो भैया आपके पास में करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो बी होगा। मतलब अगर बॉक्स की जैसे ये लाइन है तो वो लाइन, जैसे ये बॉक्स है तो वो लाइन यहां पे नहीं मिलनी चाहिए, वो यहां पे मिलना चाहिए। तो इसीलिए बेटा हमारे पास में जो करेक्ट आंसर हो गया वो हो गया बी ऑप्शन। क्लियर है गाइस? तो ये इस एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको एक आइडिया तो आ गई है कि how you are going to solve such type of questions. Clear है? अब इस बेसिक अप्रोच के साथ हम लोग आगे के क्वेश्चंस जो है इस पर्टिकुलर कंसेप्ट में फटाफट सॉल्व करेंगे। क्लियर है गाइस? चलो चलते हैं बेटा सैंपल क्वेश्चंस की ओर। आपके सामने आता है sample question number one. Sample question number one क्या कहना चाहता है? वही एक डायग्राम, हाँ वही एक डायग्राम, वही एक डायग्राम में चार बॉक्सेस, चार बॉक्सेस में तीन बॉक्सेस फिल किए हुए हैं और एक बॉक्स क्वेश्चन मार्क लिए खड़ा हुआ है, बरोबर बेटा? तो आपके पास में वहां पर कौन सी डायग्राम आएंगी जल्दी से हम निकाल लेते हैं। तो भाई आप देख सकते हैं कि जो ये आपका बॉक्स ब्लैंक वाला है उसको हमने यहां पे बना लिया भाई रफ में, ठीक है। इस बॉक्स में अगर हम देखें तो आपके पास में ऊपर वाला जो डायग्राम है उस तरीके से कुछ ऐसे दो लाइनें होंगी, बराबर, और फिर वो दोनों लाइनें इस तरीके से यहां पर जुड़ेंगी। जैसे यहां पर ये दो लाइनें हैं और ऊपर जाके जुड़ी है, वैसे ही यहां पर नीचे की तरफ जुड़ेंगी। प्लस उसके बाद जो दो लाइनें साइड में लेफ्ट हैंड साइड में जाके जुड़ रही है, एक लाइन ये यहां वाले पॉइंट से होनी चाहिए और एक यहां नीचे से होनी चाहिए। उधर साइड क्या होगा, उधर साइड जो ये पॉइंट से डायग्राम से इस तरीके से आएगा। आप देख सकते हैं कि जो ब्लैंक क्वेश्चन मार्क वाला बॉक्स है उसमें इस तरीके की डायग्राम आनी चाहिए, इस तरीके की डायग्राम आनी चाहिए। अब ऐसी डायग्राम जिस ऑप्शन में भी होंगी वो आप ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं मेरे बच्चों। क्लियर? तो आइए बेटा हम लोग देखते हैं आपके पास में ए ऑप्शन हमारे से मिल रहा है क्या? जी नहीं, वहां पे ये एक लाइन रह गई इसलिए ए ऑप्शन रिजेक्ट हुआ। बी ऑप्शन में तो भैया अलग ही तरीके का है तो ये रिजेक्ट हो गया।
सी ऑप्शन को अगर हम देखें तो वो बिल्कुल हमारी डायग्राम से मैच होता है। डी ऑप्शन में तो भाई यहाँ पे कर्व बना हुआ है, वो कोई काम का नहीं। आपका करेक्ट आंसर जो है वो सी है, जो हमारे गिवन आंसर से मैच हो रहा है। क्लियर है भाई? चलो क्लियर है बच्चों? तो बेटा ये है आपके पास में आपका question number one sample question वाला, राइट। चलिए चलते हैं, आते हैं बेटा हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू की ओर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू जो है वो हमसे क्या कहना चाहेगा। सो क्वेश्चन नंबर टू में वापस एक डायग्राम दी गई है जो थोड़े से सर्कल शेप की है। तीन हिस्से उसके ऑलरेडी बने हुए हैं, एक हिस्सा क्वेश्चन मार्क दिया गया है। क्लियर? चलो भैया वो क्वेश्चन मार्क को हम कंप्लीट करेंगे। डायग्राम जो होनी चाहिए वो कुछ इस प्रकार की एक लाइन होनी चाहिए, बराबर, और दूसरी इस प्रकार की लाइन होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो बाहर वाला जो कॉलम है वो सर्कल के थ्रू रिलेट होना चाहिए। तो भैया आपने देखा कि ये इस तरीके का ऐसा सर्कल होना चाहिए, बराबर, ठीक है। अब अंदर क्या होगा, आप देख सकते हैं एकदम सेंटर पे एक छोटा सा सर्कल है। तो भैया यहाँ पे वो सर्कल कंप्लीट होगा कुछ इस कदर, ठीक है। उसके बाद में आप बाजू में देखेंगे कि आपके पास में एक लाइन जो है वो डायगोनली कनेक्टेड है। कौन सी बेटा? ये वाली लाइन आप देखेंगे, ये वाली लाइन जो दो पॉइंट को सर्कल से ऐसे कनेक्ट कर रही है। तो भैया ये वाली एक लाइन हम लोग भी कनेक्ट करेंगे, ठीक है। ये जो लाइन है उसके ऊपर दो एरोज स्ट्रेट निकल के जा रहे हैं, तो ये सेंटर पे आएगा और ये भी इस तरीके से आएगा। हम ऐसा कुछ भी हमारे मन से नहीं कर रहे, जो क्वेश्चन में गिवन है बस उससे मिलता जुलता शेप बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद में एक लाइन है जो कर्व फॉर्मेट में है, वो कर्व फॉर्मेट की लाइन कुछ इस प्रकार जाएँगी, ठीक है। और फिर आप एक लाइन को ऑब्जर्व कर सकते हैं जो ये बीच लाइन से सेंटर की तरफ जाएँगी। इस टाइप का गिवन क्वेश्चन का पार्ट कंप्लीट किया जा सकता है। क्लियर है बच्चों? तो अब आपको ऐसा वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। I hope you got the point. ध्यान रखिए जो सेंटर वाली लाइन है, ध्यान रखिए सेंटर वाली लाइन जो है भैया वो बीच में से है, पूरी ऊपर तक नहीं है, यहाँ पे ऊपर तक नहीं है, यहाँ पे बीच में से चालू होके यहाँ पे कनेक्ट हो रही है, ठीक है। तो भैया वो पॉइंट ध्यान रखा जाए। तो अब हम चलते हैं कि कौन सा ऑप्शन हमसे मैच करता है, राइट। <clears throat> तो अगर हम देखें तो आपके पास में सबसे पहला ऑप्शन अगर है ए, ए ऑप्शन देखा जाए तो पूरी तरीके से मैच हो, होता हुआ नजर आएगा आपको। लेकिन एक बार बी सी डी पे भी नजर घुमा लेते हैं। बी ऑप्शन जो है वहाँ पे ये जो लाइन होती है बीच वाली वो कर्व लाइन नहीं है करके बी ऑप्शन रिजेक्ट हुआ।
सी ऑप्शन में कर्व लाइन है, लेकिन ये जो सेंटर की लाइन है वो बड़े ऊपर से स्टार्ट हो रही है, जो कि नहीं होना चाहिए, तो इसलिए सी भी रिजेक्ट। डी ऑप्शन तो पिक्चर के बाहर है भाई, क्योंकि डी ऑप्शन में तो लाइन ही नहीं है। तो भैया आपका ए ऑप्शन जो है वही करेक्ट होगा, क्योंकि आपके पास में जो आपका रिक्वायर्ड इमेज है ऑप्शन ए पूरा कर रहा है। क्लियर है बच्चों? I hope you got the point. तो बड़ा ही आसान टाइप का सवाल होता है, बस आपको खाली उस क्वेश्चंस के आंसर्स को, ऑप्शंस को जरा ध्यान से देखने की जरूरत होती है। क्लियर है बच्चों? चलो ठीक है, तो ये था आपके पास में आपका क्वेश्चन नंबर टू। चलेंगे अब हम हमारे प्यारे क्वेश्चन नंबर थ्री के ओर। हाँ भाई, क्वेश्चन नंबर थ्री जरा कहो तो क्या कहना चाहते हो। बस क्वेश्चन नंबर थ्री भी वैसा ही एक बॉक्स दिया हुआ है, उसके अंदर चार छोटे बॉक्स है, तीन बॉक्स भरे हुए हैं, एक क्वेश्चन मार्क है। तो भैया जो क्वेश्चन मार्क वाला बॉक्स है जरा हम उसको निकालना चाहते हैं। ये लो भैया वो क्वेश्चन मार्क वाला बॉक्स। अब आप देख सकते हैं कि भैया जो क्वेश्चंस में गिवन डायग्राम है, पहले बॉक्स में कुछ ऐसा है, एस टाइप का है लेकिन डायगोनल, ध्यान रखें। दूसरे उसमें भी वैसा ही है और तीसरे उसमें भी ऐसा ही है। ध्यान रखें बीच की लाइन स्ट्रेट है, तो बीच की लाइन स्ट्रेट है, पहले ये जोड़ दो, फिर ये कॉर्नर पे, फिर ये कॉर्नर पे, तो आपके पास में कुछ इस प्रकार का आपका गिवन आंसर होना चाहिए। बड़ा आसान है ये question number three. Question number C number three seems to be very easy. So बेटा आपके पास में ऑप्शन ए हमसे मिल रहा है क्या? जी नहीं। ऑप्शन बी हमसे मिल रहा है क्या? जी नहीं। ऑप्शन नंबर सी मिल रहा है क्या? बिल्कुल नहीं। ऑप्शन नंबर डी मिल रहा है क्या? वाह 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 वाह, ऑप्शन नंबर डी हमारा सिलेक्शन, तो ऑप्शन नंबर डी को ओ हम प्यार करेंगे। तो भैया ऑप्शन नंबर डी हमारा हुआ। चलो क्लियर है बच्चों? तो क्वेश्चन नंबर थ्री में ज्यादा ट्विस्ट नहीं था, सिंपल डायग्राम थी, करके बड़ा आसान रहा। आते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर फोर। देखने से तो ये बड़ा गंदा लग रहा है भैया, क्वेश्चन नंबर फोर थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है, मतलब आई ट्विस्टिंग ज्यादा है इसके अंदर। So let's see question number four क्या कहना चाहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर में एक डायग्राम दी गई है, चार बॉक्सेस हैं, उसमें से एक बॉक्स क्वेश्चन मार्क है बच्चों। तो भाई अब हम वो बॉक्स की डायग्राम पहले बना लेंगे। तो भाई आपके पास में जो डायग्राम होनी चाहिए वो कुछ इस कदर होनी चाहिए और इधर से कर्व होना चाहिए, ठीक है। जो क्वेश्चन मार्क वाला बॉक्स है हम उसकी बात कर रहे हैं। अब अगर हम देखें तो भैया बचे हुए तीन क्वेश्चन जो बॉक्सेस फिल किए हुए हैं उसमें भैया कर्व के साइड में एक स्ट्रेट लाइन जोड़ी गई है। तो भैया यहां पर हमारे पास भी कर्व के पास एक स्ट्रेट लाइन जोड़ी जाएंगी, ठीक है। सेम वे सेंटर में देखें तो एक सर्कल कंप्लीट होता सा नजर आ रहा है, तो भैया यहां पर एक छोटा सा सर्कल हमारे पास होना चाहिए, ठीक है।
ये हो गया। अब आप उस गिवन क्वेश्चन में देखें तो भैया एक लाइन सेंटर से डायगोनली जा रही है, जैसे यहां पर ऐसी लाइन है, यहां पर भी वही स्लोप है, यहां पर ऐसी लाइन है तो भैया यहां पर भी ऐसी लाइन आनी चाहिए। तो भैया हमारे पास में यहां पर एक लाइन निकलेंगी, लेकिन वो सर्कल को काटेंगी नहीं, सर्कल से जो छोटा वाला कॉर्नर का सर्कल है वहां से निकल के अपोजिट कॉर्नर तक जाएंगी। तो भैया हमारे पास में वहां तक क्या आ गया, बराबर। तो भैया हमारे पास में कॉर्नर वाले सर्कल से निकल के अपोजिट तक के जा रही है, वो क्लियर है। क्लियर है बच्चों? अब बताइए भाई इसके बाद हम लोग क्या करेंगे? तो भैया इसके बाद हम लोग ऐसा करेंगे कि आपके पास में अपोजिट सर्कल तो चली गई, नेक्स्ट फिर उसके बाद में एक परपेंडिकुलर लाइन भी है, perpendicular line is going towards the centre. तो भैया यहाँ पे इस पॉइंट पे दोनों आई है तो यहाँ पर इस पॉइंट पे दोनों आनी चाहिए। तो भैया यहाँ से एक लाइन यहाँ पर जुड़ेंगी, तो भैया यहाँ तक के तो हम समझ गए। नेक्स्ट अगर हम अगला बात करें, अगला पॉइंट क्या होना चाहिए? अगला पॉइंट यह है कि सर्कल के पास एक और लाइन आ रही है जो उस पर्टिकुलर पॉइंट को जोड़ रही है। मतलब आपके पास में यहां पर सर्कल के पास से और वो लाइन को जोड़ने वाली एक लाइन कुछ इस कदर निकलेंगी, बराबर है बच्चों? तो भैया ऐसी मिलती जुलती डायग्राम आपको ढूंढनी होगी। अब आप देख सकते हैं भाई ऑप्शंस में हमारे पास में कौन सा ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं हो सकता। तो भैया डायग्राम में अगर हम देखें नीचे की तरफ एरो वाला सी ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि वहां पे ये नीचे की तरफ लाइन आ गई ऐसी वाली, तो बिल्कुल गलत हो गया, राइट। अब अगर हम देखें बच्चों यहां पर <clears throat> आपके सामने ए, बी और डी में घमासान युद्ध छिड़ा हुआ है। किसमें बेटा? ए, बी और डी। ए, बी और डी में ए ऑप्शन पूरी तरीके से रिजेक्ट हुआ, क्योंकि देखो वहां पे सर्कल के अंदर भी लाइन आ गई जो कि नहीं आनी चाहिए करके ए ऑप्शन भी रिजेक्ट होता सा प्रतीत हो रहा है, बराबर। तो भैया आपके पास में ए रिजेक्ट हो गया, सी रिजेक्ट हो गया, बी और डी में झगड़ा है, तो बी और डी में कौन सा ऑप्शन आएगा? अब बी और डी लगभग सेम है, खाली बी और डी में एक छोटा सा डिफरेंस अगर आप देखें तो भैया बी डायग्राम में आपके पास में जो ये डायगोनल वाली लाइन है वो सर्कल से आगे निकल के थोड़ी और आगे जा रही है, यहां पर वो उस, उस पॉइंट पे रुक रही है जो कि होना चाहिए। <clears throat> तो बेटा ऑप्शन नंबर डी आएगा। वैसे बहुत बच्चों को सी में ये दिख नहीं रहा है कि वो आगे जा रही है, क्योंकि वो डायग्राम ही इंस्टीट्यूट ने वैसी बना के दी है कि वो मिलती जुलती दिखे, बट उसमें बहुत छोटा सा थिन लाइन ऑफ डिफरेंस है, तो बड़े घूर के देखना होगा। I hope कि इंस्टीट्यूट जब एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस अगर पूछें तो डायग्राम्स बड़ी ही क्लियर हो ताकि हम डिफरेंस पहचान सके। ये एकदम रिजेंबलिंग इमेजेस है जिसमें बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं कि बी और डी में आखिर फर्क क्या है। बी और डी में एज सच कोई फर्क नहीं है, बस खाली बी में अगर आप थोड़ा सा घूर के देखें तो सर्कल के ऊपर की जो ये डायगोनल वाली लाइन है ये आपके पास में इस सर्कल तक जुड़नी चाहिए, जबकि वो आगे जा रही है, इस पूरी लाइन पे जुड़ रही है, तो वो नहीं होना चाहिए, इसलिए बी को रिजेक्ट किया गया और डी को सिलेक्ट किया गया। बट ऐसा देखने से कई लोगों को लगता है कि अरे नहीं वही तो जुड़ रही है भाई वो, तो इसलिए थोड़ा कंफ्यूजन इस क्वेश्चन में बन सकता है, बट अल्टीमेटली रिजेक्शन का रीजन वही है। क्लियर है बच्चों? चलो ठीक है, तो ये था बेटा हमारे पास में आपका क्वेश्चन नंबर फोर। चलेंगे अब हम जल्दी से हमारे अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है कि भाई एक डायग्राम है जो तीन तरफ से कंप्लीट है, चौथे तरफ की डायग्राम जो है वो हमें बनानी है। तो चलो भाई चौथे तरफ की डायग्राम जो होंगी वो कुछ इस प्रकार से होंगी और यहां से हमारे पास सर्कल बना होगा, इस टाइप का होगा, राइट। फिर उसके बाद में अगर हम देखें तो सेंटर में एक हमारे पास में सर्कल जैसा प्रतीत होगा, बट वो सर्कल जैसा प्रतीत होगा लेकिन सर्कल पूरा जुड़ा हुआ नहीं है, बीच में लाइन कट रही है। तो बेटा आपके पास में यहां पे ऐसा, यहां पे ऐसा, बस बीच में जो रहेगा दो लाइनें निकल के यहां तक ऊपर जाएंगी और फिर आपके पास में यहां पर एक लाइन जुड़ेंगी, दो पैरेलल लाइनें कटने वाली है और ये इस तरीके से यहां पे जुड़ेगा। इस तरीके का डायग्राम आपके पास होना चाहिए। क्लियर? तो भैया आपके पास में करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? ध्यान रखें, डायग्राम हमने आपको बता दिया। जो आपके पास में ये बीच का सर्कल है वो इतना है और फिर गैप रख के इतना है, क्योंकि यहां से दो लाइनें निकलेंगी आपके पास में। ये तो भैया ज्वाइन होने वाला है, ये एक लाइन ऐसी और उसको दूसरी पैरेलल करके लाइन वैसी, तो भैया दो लाइनें हमारे पास में होंगी। लेकिन एक और चीज ध्यान रखें, ये बीच में, बीच में छोटा सा स्पेस रहेगा उधर से पैसेज आने के लिए, कुछ इस कदर, और ये यहां पर इस तरीके से जुड़ेंगी। तो ये ऐसा आपका डायग्राम गिवन आंसर में होना चाहिए। तो आओ बच्चों देखें जरा हम कौन सा ऑप्शन है। तो देखें तो option number A, option number A नहीं हो सकता, क्योंकि देखो जो बीच की हमारे पास में आ, लाइन है <coughs> वो जोड़ी हुई है, जबकि वो बीच में कटनी चाहिए, पैसेज होना चाहिए, तो ए रिजेक्ट। बी वाले में तो दोनों ही लाइनें इंटरसेक्ट हो रही है, इसलिए बी रिजेक्ट। सी वाले में अगर हम देखें तो वापस से बीच की लाइन को आने के लिए पैसेज नहीं है, तो सी भी रिजेक्ट। बचा हुआ आंसर हमारे पास में जो एक्सेप्ट होगा that will be option number D. Clear है बच्चों? तो बेटा हमारे पास में ये आएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है आप लोग? Got the point? चलिए ठीक है, तो ये बेटा ऑप्शन नंबर डी यहां पे पूरा हुआ। चलिए चलते हैं आगे। अब हम चलते हैं बेटा हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number six. अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में भी यही पार्ट इस तरीके का हमें वापस से रिपीट करना होगा, बस कुछ अलग चीजें होंगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स में एक फिगर इनकम्प्लीट है, तो वो जो बॉक्स है उसमें फिगर कैसी आएंगी वो हम डिस्कस करेंगे। स्क्वायर बॉक्स है, एक लाइन कुछ इस तरीके से बननी चाहिए ताकि वो डब्बा पूरा कंप्लीट हो, और एक सर्कल होना चाहिए जो डब्बे के अंदर होना चाहिए। ठीक है, ये ऐसा सर्कल आ गया, लेकिन सर्कल अगर आप देखें तो आधा डार्क है आधा व्हाइट है। तो भैया कौन सा वाला आधा डार्क होना चाहिए वो जरा घूर के देखिए। तो आप देख सकते हैं कि यहां पर फर्स्ट बॉक्स में लेफ्ट वाला सर्कल डार्क है। मैं डार्क वाले की बात कर रहा हूं, my mistake, left वाला नहीं, राइट वाला सर्कल डार्क है। दिख रहा है आपको बेटा? सेकेंड इमेज में जो नीचे का सर्कल है जिसको मैं बॉटम कहूंगा, तो बॉटम वाला सर्कल जो आपके पास में, बॉटम नहीं सर डाउन कहो, डाउन, ठीक है बेटा, डाउन वाला सर्कल डार्क है। फोर्थ इमेज में ऊपर अप वाला सर्कल डार्क है, तो भैया एक बार अप एक बार डाउन वाला सर्कल डार्क, एक बार राइट तो एक बार लेफ्ट आना चाहिए ना सर, बिल्कुल सही। तो भैया यहाँ पे ऐसा लेफ्ट वाला जो सर्कल होगा उसे डार्क करना होगा। तो भैया ऐसा डार्क करने वाला इमेज लेफ्ट वाला आपको सिलेक्ट करना है। तो भैया लेफ्ट वाला डार्क सर्कल कौन सा होना चाहिए, वो होना चाहिए बेटा ऑप्शन नंबर ए। तो ये बड़ा ही आसान सा सवाल था, इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं था। So that was a very easy question जो हम लोगों ने सॉल्व कर दिया, राइट। चलो ठीक है, चलते हैं बच्चों आपके नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। Select a figure from the following four alternatives and so and so. Same type का क्वेश्चन है बच्चों। तो यहाँ पे आपके पास में एक फिगर दी गई है जिसमें आप देख सकते हैं कि एक डायगोनल है और एक सर्कल उसको जुड़ा हुआ है। बस आपको डिसाइड करना है कि वो सर्कल कहाँ का है। तो भैया हम भी यहाँ पर एक हमारा बक्सा बना लेंगे, ये लाइन ऐसी होंगी। अब जो सर्कल है भैया वो डायग्राम के राइट हैंड साइड में आ रहा है, बराबर। तो यहाँ पे डायग्राम मतलब डायगोनल के, तो डायगोनल के इस तरफ सर्कल, फिर डायगोनल के इस तरफ सर्कल, यहां पे डायगोनल के इस तरफ सर्कल आना चाहिए क्योंकि यहां पर आगे फिर उसी तरीके से सर्कल आया है। तो डायगोनल के इस तरफ सर्कल आना चाहिए, ये हमें पता चल गया, क्लियर। लेकिन भाई जो डायगोनल के इस तरफ हमारे पास सर्कल आना चाहिए, बरोबर, उसमें हम क्या करेंगे? तो भैया उसमें हमारे पास में आप देख सकते हैं सर्कल जो सी और डी ऑप्शन है वो हमारे पास में रिजेक्ट करना होगा। सी और डी दोनों रिजेक्ट क्यों करना होगा? क्योंकि वो इस तरफ सर्कल दे रहे जो कि नहीं है। ए ऑप्शन भी कुछ वैसा ही दे रहा है तो वो भी रिजेक्ट हुआ। इकलौता बी ऑप्शन जो है वो हमारा सिलेक्ट होना चाहिए। तो बेटा ये क्वेश्चन नंबर सेवन एकदम बड़ा ही प्यारा मोहब्बत वाला हमारा क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन नंबर बी को हम लोग सिलेक्ट करेंगे, आ, मतलब ऑप्शन नंबर बी को। क्लियर है गाइस? चलो आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर एट की ओर। Select a figure from the four alternatives which can be placed in the blank space of figure X. तो भैया यहां पर हमारे पास में क्वेश्चन नंबर एट में यहां पर कौन सा आंसर फिट बैठेगा वो हम सिलेक्ट करेंगे। आइए देखते हैं। सो, यहां पर हमारा जो क्वेश्चन मार्क वाला बॉक्स है उसको हम बना लेते हैं कुछ इस कदर, ठीक है। आप देख सकते हैं कि भैया एक पैरेलल बॉक्स बन गया है to the left hand side इस तरीके से। राइट हैंड में भी वैसा ही बॉक्स कंप्लीट होना चाहिए। तो भैया आधा बॉक्स तो नीचे के डब्बे में है, तो भैया आधा बॉक्स यहाँ पर ऊपर के डब्बे में कुछ इस कदर बना लिया जाए। ठीक है, बड़ी अच्छी बात है, तो ये बन गया। Then उसके बाद में आप देख सकते हैं कि वो जो बॉक्स है उससे कॉर्नर से, अपर कॉर्नर से दो डायगोनल्स जाके इंटरनल साइड में जुड़ रही है, तो हम भी जोड़ देंगे भाई। ये लो यहां पर एक, ये लो भैया यहां पर एक, बस इसके अलावा और कोई लाइनें या कोई और डिजाइन हमारे गिवन क्वेश्चन में मौजूद नहीं है। क्योंकि कोई और डिजाइन हमारे गिवन क्वेश्चन में मौजूद नहीं है, हमारा ऐसा ही डायग्राम वाला ऑप्शन सिलेक्ट होना चाहिए। सो अगर हम देखें हमारे पास में ऑप्शन नंबर ए हो सकता है, बी ये भी हो सकता है, सी आ, ये नहीं हो सकता क्योंकि उसमें जो लाइन है वो देखो भैया हमारे पास सिंगल आ रही है करके सी नहीं हो सकता। डी में तो तीन लाइनें हैं वो भी नहीं हो सकता। तो भैया ए और बी में झगड़ा है। तो भैया वैसे देखा जाए तो ए और बी में डिफरेंस क्या है, ए जो है उसकी जो डब्बा है वो बिल्कुल हाफ में आया है, बी का जो डब्बा है वो थोड़ा ऊपर चला गया है। तो वैसे देखा जाए तो गिवन क्वेश्चन में सारे डब्बे हाफ तक आए हुए हैं, तो भैया आपने ए ऑप्शन सिलेक्ट करना चाहिए। बट यहाँ पर इंस्टीट्यूट बेचारा बी ऑप्शन जो है वो कहता है कि भैया शायद सिलेक्ट होगा, but why that B option should be selected? उन्होंने बोला है कि एक रेक्टेंगल और स्क्वायर कंप्लीट हो रहा है करके बी होना चाहिए, बट बी में हाइट ज्यादा है जबकि क्वेश्चंस में ए दिया गया है। तो देखने पर तो ये समझ में आता है कि A option should be selected, but I don't know why institute has selected B option. Clear? In my opinion questions image resembles with the option number B. या तो अपने ऑप्शंस को बराबर प्रिंट करना चाहिए था डिजाइन के हिसाब से, तो अकॉर्डिंगली हम डिफरेंस पहचान पाते। क्लियर? ठीक है भाई, तो ये आपके पास में क्वेश्चन नंबर एट जो प्यारा सा क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आएंगे, सेम टाइप का एक डब्बा है हमारे पास दिया हुआ, तो भैया वहां पे क्या सिलेक्ट होना चाहिए? तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का एक जगह खाली है, ठीक है, उसमें एक लाइन जो है वो जुड़ता है, तो ठीक है भैया ट्रायंगल पूरा कंप्लीट होता है। अब ट्रायंगल जो हमारे पास कंप्लीट होता है उसमें सेंटर से डायगोनल आता है, तो भैया जो सेंटर से डायगोनल आ रहा है वो ये रहा, ये लो भैया सेंटर से डायगोनल आ गया, और जो डायगोनल के पॉइंट है उसको कॉर्नर से जोड़ा जाता है। तो भैया जो हमारे पास में कॉर्नर से ये इस तरीके के परपेंडिकुलर्स निकाले जाते हैं, बराबर। तो भैया ये हो गया हमारे पास में हमारा आंसर, जो ऐसा वाला डायग्राम वहां पे फिट बैठ पाएगा, इसके अलावा तो और कोई फिट नहीं बैठेगा। ठीक है, चलो देखते हैं कौन सा ऑप्शन होगा बच्चों हमारे पास में। ऑप्शन नंबर ए नहीं हो सकता क्योंकि उसमें टेढ़े डायग्राम्स है, वन नहीं आएगा। टू बिल्कुल हाँ, टू ही हो सकता है, थ्री और फोर वो भी नहीं हो सकता, करके आपका करेक्ट आंसर होगा बेटा option number two. So your correct option is option number two. Clear है गाइस? क्लियर बच्चों? चलिए ठीक है, तो ये था आपके पास में क्वेश्चन नंबर नाइन। आता है question number ten. Question number ten, बस छोटे मोटे डायग्राम्स उसके अंदर दिए हुए हैं, बस डिजाइन निकालनी है। ये है हमारा गिवन क्वेश्चन का जो ब्लैंक वाला बॉक्स है, ठीक है।
देख सकते हैं बाकी सारे बॉक्सेस में कॉर्नर से एक एरो आ रहा है, तो भैया हम भी ऐसे कॉर्नर से एक एरो निकालेंगे, ठीक है। ये बन गया एरो जो कि डार्क कलर से पूरा फिल किया हुआ है, ठीक है भाई। एरो के बाद में एक छोटा सा सर्कल भी है, तो लो भैया हमने भी एक छोटा सा सर्कल बना दिया। सर्कल के ऊपर एक छोटा सा कर्व है जो सर्कल की तरफ मुंह करके बैठा है, तो भैया हमारे पास में अब सर्कल भी हो सकता है या ट्रायंगल भी हो सकता है, we don't know, क्योंकि आप देखो कई जगह पे ट्रायंगल है, कई जगह पे सर्कल है। तो आप देखेंगे तो यहाँ पे एरो के बाद सर्कल है, यहाँ पर भी एरो के बाद सर्कल है, बट अपोजिट साइड में एरो के बाद ट्रायंगल है, तो हमारे पास भी एरो के बाद ट्रायंगल होना चाहिए। तो बेटा हमने भी क्या किया, एक ट्रायंगल बना लिया। ये लो भैया एक ट्रायंगल हमारा बन गया एरो के बाद। Then उसके बाद में कर्व है जो ट्रायंगल या सर्कल की तरफ मूव करा है, ये लो भैया कर्व, ठीक है आ गया। उसके बाद में सेंटर पे छोटा सा कर्व है, लेकिन भैया अगर आप देखें तो आपके पास में जो यहां पे कॉर्नर पे एकदम सेंटर पे जो कर्व है वो ऐसा है, यहां पर भी सेंटर को चिपक के है, मतलब दोनों जो कर्व है उनका जो क्लोज एंड है वो सेंटर की तरफ है और ओपन जो है वो अपोजिट है। यहां पर जो कर्व है वो सेंटर की तरफ ओपन है और अपोजिट साइड में उसका मुंह है, तो यहां पर आने वाला कर्व भी ऐसा होना चाहिए। तो ये लो भैया हमने लगा दिया ऐसा वाला कर्व यहां पर, तो भैया इस तरीके का इमेज बनना चाहिए। प्लस अगर आप देखें तो एक छोटा सा डैश जो हमारे ट्रायंगल एरो के बाजू में होता है, ये लो भैया छोटा सा डैश एरो के बाजू में। तो भैया जैसा क्वेश्चन था वैसा ही मिलता जुलता इमेज हमारे पास में रेडी हो चुका है। अब आपको ये वाला इमेज ऑप्शन में ढूंढना है। आओ देखते हैं, तो आपके पास में option number one, option number one में आपके पास सर्कल है, तो एरो के बाद सर्कल रिजेक्ट। ऑप्शन नंबर थ्री में भी सर्कल दिख रहा है, वो भी रिजेक्ट। तो टू और फोर में झगड़ा। टू में आप अगर देखें तो क्लियर कट रिजेक्ट होगा क्योंकि उसमें डैश कहीं और है, सेंटर का सर्कल कहीं और है, तो बेटा ये टू भी रिजेक्ट। करेक्ट आंसर बड़ी आसानी के साथ सिलेक्ट किया जाता है और वो है बेटा हमारे पास में ऑप्शन नंबर फोर। क्लियर है बेटा, कौन सा ऑप्शन आएगा हमारे पास में? ऑप्शन नंबर फोर, राइट। चलो ठीक है बेटा, तो ये था हमारे पास में क्वेश्चन नंबर टेन, यहां पे कंप्लीट हुआ, राइट। चलिए ठीक है, अब हम चलेंगे बेटा हमारे नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस पे जिनका नाम होगा फिगर मैट्रिक्स। अभी जो हमने क्वेश्चंस कंप्लीट किए वो कौन से थे कि भैया आप जो रिजेंबल होते हैं या आप जो फिल इन the blank, मतलब एक बॉक्स खाली है उसका डिजाइन बनाओ। अब हमारे पास में आएगा फिगर मैट्रिक्स। फिगर मैट्रिक्स में ऐसा है कि यहां पर भी एक इमेज या फिगर दी जाएंगी, इसमें भी एक बॉक्स खाली रखा जाएगा, बट यहां पे कौन सा फिगर आएगा वो आपको बताना है। वो जो था वो मिसिंग वाला था, ये फिगर मैट्रिक्स है, मतलब आपके पास मैट्रिक्स फॉर्मेट में दिए जाएंगे डब्बे डब्बे, कोई तो एक खाली होगा वो आपको फिल करना होगा। क्लियर है बच्चों? चलो आप देखते हैं भैया यहाँ पे हमारे पास में किस तरीके से क्वेश्चंस आ सकते हैं। इसका एक एग्जाम्पल हमारे सामने दिया हुआ है। तो भैया आपके पास में यहाँ पर मैट्रिक्स दिख रहा है, आपको बोला गया है भैया यहाँ पर मल्टीप्लाई है, ठीक है, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे डिवाइड है। दूसरे रो में अगर देखें तो यहाँ मल्टीप्लाई को सर्कल है, यहाँ पे डिवाइड को सर्कल है, तो भैया क्वेश्चन मार्क में क्या आना चाहिए? तो ऑफ कोर्स क्वेश्चन मार्क में हमारे पास में प्लस आना चाहिए, उसको सर्कल किया हुआ, मतलब आपका बी ऑप्शन होगा। बस मिलता जुलता, ऊपर वाली रो देखो, नीचे वाली रो देखो, बीच वाली रो देखो, तीन रो है, तीन रो है, तीन कॉलम है। इन रो और कॉलम के रिलेशन को देखते हुए जो एक क्वेश्चन मार्क दिया जाएगा वो आपको फिल करना होगा। क्लियर है बच्चों? तो ये भी एक आई ट्विस्टिंग वाला ही पॉइंट है, लेकिन बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। क्लियर है बच्चों? चलो चलो आओ, जल्दी जल्दी आओ, चलते हैं हम लोग हमारे सैंपल क्वेश्चंस की ओर। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत है, आप देख सकते हैं उसमें एक मैट्रिक्स दिया गया है जिसमें तीन रो है, तीन कॉलम है, ठीक है। अब वहां पे आपके पास एट इमेजेस ऑलरेडी दिए हुए हैं, एक बॉक्स खाली है। चलो जल्दी देखते हैं पहली रो सेकंड रो में क्या था, ताकि थर्ड रो हम कंप्लीट कर सके। तो भैया आपके पास पहली रो में अगर आप देखें तो एक सर्कल है हर जगह पे, सर्कल के आजू बाजू आपका एक रेक्टेंगल शेप है, दूसरे में सर्कल है लेकिन उसको जुड़े हुए छोटे छोटे दो सर्कल है, और तीसरा वाला सर्कल है जिसके आजू बाजू ट्रायंगल्स है या एरोज है, ऐसा आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो भैया यहां पे एक के बाजू में रेक्टेंगल बराबर, एक के बाजू में सर्कल और एक के आजू बाजू में एंगल्स, ऐसा दिख रहा है। सेकेंड रो में देखें तो भैया एक के आजू बाजू में ट्रायंगल वाला दिख गया, दूसरा वाला स्क्वायर वाला या रेक्टेंगल वाला मिल गया, तीसरा सर्कल वाला मिल गया। मतलब भैया एक रेक्टेंगल होता है, एक सर्कल होता है, एक ट्रायंगल या ट्रायंगल होता है। तो ऐसे दूसरी रो में भी मिल गए। तीसरी रो में देखें तो भैया यहां पर आजू बाजू में सर्कल्स है पहले वाले में, दूसरे वाले में आपके पास एरोज है, तो आप समझ जाओ कि भाई तीसरे वाले में आजू बाजू में क्या आएगा, तीसरे में आजू बाजू में रेक्टेंगल टाइप का शेप आना चाहिए, तो वही वाला ऑप्शन आप लोग सिलेक्ट करेंगे तो आपका आंसर बनता है बेटा ए, क्योंकि ए नंबर वन एक ही ऑप्शन है जिसके आजू बाजू में ट्रायंगल है। हाँ, अगर दो तीन ऑप्शन होते तो फिर हम अंदर देखते कि सर्कल की पोजीशन और उसकी लाइन कैसी होनी चाहिए। क्लियर है बच्चों? तो चलो ये था बेटा आपके पास में आपका प्यारा क्वेश्चन नंबर वन, राइट। चलो चलते हैं बेटा हम लोग हमारे क्वेश्चन नंबर टू की ओर, and let's see what is given in question number two. आइए देखें। Select a suitable figure from the four alternatives that would complete the figure matrix. तो भैया आपके सामने ये मैट्रिक्स प्रस्तुत किया गया है जिसमें आपके पास में तीन रो तीन कॉलम है और आपके पास में सबसे नीचे वाली कॉलम का मिडल बॉक्स जो है वो क्वेश्चन मार्क है। अब भैया देखो कि आपके पास में यहां पर रिलेशन क्या है।
आप देख सकते हैं पहले बॉक्स में दोनों ही एरो ऊपर है, यहां पे अपोजिट चल रहे हैं सेकंड वाले बॉक्स में, एक ऊपर एक नीचे। थर्ड वाले में भी एक ऊपर एक नीचे। फिर थर्ड और सेकंड में फर्क क्या है? थर्ड और सेकंड में फर्क यह है कि जो पहला एरो ऊपर था सेकंड वाले में, मतलब <clears throat> वो थर्ड वाले में नीचे है। मतलब सेकंड वाला जो कॉलम है और थर्ड वाला कॉलम है वो एक दूसरे का बिल्कुल अपोजिट चल रहा है। सेकंड वाले रो में देखते हैं भैया, पहली रो को तो समझ में आया कि पहले बॉक्स का तो कोई लेन देन नहीं है, हाँ, लेकिन सेकंड बॉक्स और थर्ड बॉक्स भैया अपोजिट चल रहे हैं। यहां पर अगर हम देखें तो पहला वाला बॉक्स एक एरो ऊपर एक डायगोनल, ठीक है। सेकंड बॉक्स और थर्ड बॉक्स में भी वैसा ही है, लेकिन थर्ड बॉक्स और सेकंड बॉक्स वापस से एक बार फिर बिल्कुल अपोजिट है। देखो भैया, ये एरो ऊपर था, यहां पर एरो नीचे है, ये एरो अंदर था, इधर वाला एरो बाहर है। मतलब सेकंड और थर्ड बिल्कुल अपोजिट चलते हैं। इसका मतलब हम समझ गए जो भी इमेज सेकंड या थर्ड में होंगी वो दूसरी वाली अपोजिट होंगी। तो थर्ड वाले में यहाँ पे दोनों ही एरो नीचे है, तो सेकंड में पूरा अपोजिट करते हुए दोनों ही एरो ऊपर होने चाहिए। तो आपका करेक्ट आंसर होना चाहिए दोनों ही एरो ऊपर वाला, फर्स्ट बॉक्स का कोई लेना देना नहीं है। तो भैया हमारे पास में ऑप्शन वन टू थ्री फोर, तो भैया हमारे पास करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर वन। कौन सा ऑप्शन होगा भैया? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, क्योंकि वहां पे बिल्कुल थर्ड का कंप्लीट अपोजिट इमेज जो है वो हम सिलेक्ट करेंगे। क्लियर है भाई? चलो ठीक है, चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखने से तो लग रहा है कि ज्यादा हार्ड नहीं होगा, क्योंकि भैया उसमें सर्कल सर्कल दिए हुए हैं और आधा डार्क आधा ब्लैक, मतलब आधा व्हाइट, ऐसा कुछ टाइप है। तो भैया पहली रो की अगर हम बात करें तो भैया फर्स्ट रो में आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट हैंड साइड वाला डार्क है, फिर एक अपर साइड वाला डार्क है और एक पूरा ही खाली है। समझ में आया? तो भैया एक ऊपर वाला डार्क होना चाहिए, अपर वाला, और एक राइट हैंड साइड वाला डार्क होना चाहिए, ठीक है। सेकेंड रो में देखें तो एक ब्लैंक वाला मिल गया, ठीक है। राइट हैंड साइड वाला जो था वो भी मिल गया और अपर साइड वाला था वो भी मिल गया। मतलब आप समझ गए कि अब थर्ड रो में क्या होना चाहिए। थर्ड रो में भैया ऊपर साइड वाला मिल गया, ठीक है, पूरा ब्लैंक वाला मिल गया, मतलब यहां पे आपके पास राइट हैंड साइड वाला चाहिए। ऑप्शंस में अगर देखा जाए बच्चों तो राइट हैंड साइड वाला एक लौता ऑप्शन हमारे पास मौजूद है, वो है ऑप्शन नंबर फोर। तो सभी प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर फोर की ओर प्रस्थान करेंगे, ऑप्शन नंबर फोर को सिलेक्ट करेंगे। क्लियर है बच्चों? तो आपके पास में करेक्ट आंसर आता हुआ that is आपका ऑप्शन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आपका कंप्लीट हुआ, बड़ा आसान था, ठीक है। चलो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर आप देख सकते हैं, पहला वाला जो हमारे पास में है, फर्स्ट रो की अगर हम बात करें तो भाई एक लाइन ऐसी है, फिर ऐसी है, दूसरे में ऐसी है, तीसरे में छोटी सी लाइन है। सेकंड में क्या होगा? सेकंड में हमारे पास में होगा कि भैया कुछ ये ऐसी लाइन है, यहां पर कुछ ऐसी लाइन है इस प्रकार की, और थर्ड में नीचे से हाफ है। अब भाई अगर हम देखें आपके थर्ड रो में, तो थर्ड रो में फर्स्ट और सेकंड का कोई लेना देना नहीं है, बस ये स्ट्रेट लाइन है, ये स्ट्रेट लाइन है। तो भैया यहां पे क्या होगा, यहां भी पूरी स्ट्रेट लाइन खींच देंगे, कोई आपस में रिलेशनशिप तो दिख ही नहीं रहा। जब आपस में कोई लेन देन रिलेशनशिप दिख नहीं रहा तो भैया हम करें क्या, कुछ नहीं, जैसा फर्स्ट और सेकंड कॉलम में है वैसा ही थर्ड में डाल देंगे। तो भैया आपका करेक्ट आंसर आना चाहिए, that is option number three. कौन सा ऑप्शन आएगा बेटा? ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि उसी साइड उसी तरीके से आपको दिख रहा है कि स्ट्रेट लाइन आएंगी या डायगोनल आएंगी। क्लियर है बच्चों? चलो ठीक है, तो आते हैं आपके पास में क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव बड़ा आसान सा सवाल दिखता हुआ। क्वेश्चन नंबर फाइव में एक और चीज चेंज हुई है जो आपने नोटिस की होंगी, वो ये है कि यहाँ पे सिर्फ छह ही मैट्रिक्स है। इसके पहले वाले क्वेश्चंस में नाइन मैट्रिक्स हुआ करते थे, यहाँ पे छह ही मैट्रिक्स है, मतलब दो ही रो दी गई है, वन एंड टू। पहली रो में सब बॉक्सेस है, तो दूसरी रो में सर्कल्स दिए हैं, तो भैया क्वेश्चन मार्क वाली इमेज भी सर्कल आएंगी, ये हम जान गए। ठीक है, <clears throat> आपके पास में ऊपर जो स्क्वायर्स है उसमें जैसी डिजाइन है वैसी ही नीचे सर्कल में आइए। देखो जरा, यहां पे छोटे छोटे चार सर्कल्स कर्व्स है जो ब्लैंक है, यहां पे छोटे छोटे चार सर्कल्स लेकिन उसके अंदर दो सर्कल ऐसे जिसमें स्ट्रेट लाइन है, और फिर चारों सर्कल जिसके अंदर स्ट्रेट लाइंस है, बराबर। तो भैया यहां पे जो हमारे पास में बड़ा सर्कल है उसके अंदर छोटे चार कर्व्स है जो ब्लैंक आ गए। दूसरा वाला जो है वो क्या होना चाहिए नहीं पता। तीसरा वाला जो है उसके अंदर छोटे चार कर्व्स है जो पूरे की पूरे डार्क कलर के हैं। अब यहां पे जो हमारे पास में आना चाहिए वो कौन सा आना चाहिए, यहां पे हमारे पास में दो खाली आने चाहिए और दो डार्क आने चाहिए। तो जो हमारे पास ए ऑप्शन नहीं हो सकता, बी ऑप्शन भी नहीं हो सकता, सी और डी में टक्कर है। सी और डी में अगर हम देखें तो दो डार्क और दो ब्लैंक है, तो कौन से दो डार्क आएंगे? क्वेश्चन में देखो स्क्वायर में ऊपर और नीचे वाले डार्क है, तो यहां पे सी ऑप्शन हमारा प्यारा ऑप्शन सिलेक्ट किया जाएगा, क्योंकि ऊपर वाला कर्व और नीचे वाला कर्व डार्क है वो सिलेक्ट होगा, बाकी D option would be rejected. Have you got the point? सब लोग क्लियर है बच्चों? तो ये था बेटा आपके पास में आपका क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर सी। सिंपल था, बस खाली देखने भर की बात है, एग्जाम बस देखते बराबर आंसर आ जाए, ये आपके लिए अच्छा होगा। क्लियर है गाइस? चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है सिलेक्ट अ सुटेबल फिगर और सो एंड सो। तो सुटेबल फिगर चाहिए भैया हमें यहाँ पे।
आप देख सकते हैं यहां पर पहली रो और दूसरी रो दो ही रो है। वाओ, मतलब छोटा क्वेश्चन हो गया। पहले में ट्रायंगल पे एक लाइन है, ट्रायंगल है लेकिन उसके साथ में एक लाइन जुड़ी हुई है। नीचे स्क्वायर है, उधर भी एक लाइन निकली हुई है, मतलब पहले में एक एक लाइन का हिसाब चल रहा है। दूसरे ट्रायंगल में ऊपर एक लाइन है और बाजू में एक लाइन है, दो लाइनें हैं और नीचे इमेज में भी दो लाइनें हैं। तीसरे ट्रायंगल में तीन लाइनें निकली है, तो अब सर्कल में स्क्वायर में कितनी लाइनें निकलेंगी? तीन। तो बेटा कौन सा ऑप्शन होगा? देखते बराबर बी ऑप्शन सिलेक्ट। ये तो भैया बड़ा ही इजी क्वेश्चन हम लोगों को मिला। ऐसे इजी क्वेश्चन एग्जाम में आ जावे तो भैया हम पहले खड़े होके एक बार डांस कर लेंगे। क्लियर है गाइस? तो बेटा ये था आपके पास में क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो एक तरीके से एग्जाम पॉइंट से हम मान लो कि भैया बोनस है, बोनस, बोनस की देन है। क्लियर? चलिए चलते हैं आगे बच्चे, चलेंगे हम क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो भैया क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है? Select a suitable figure from the following four alternative that would complete the figure matrix. तो भैया नीचे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उसमें सिलेक्ट करो। ठीक है भैया सिलेक्ट करते हैं, लेकिन ये वापस से बड़ा मैट्रिक्स आ गया। ओ, बड़ा मैट्रिक्स का मतलब नाइन मैट्रिक्स आ गए। पहला वाला है हमारे पास में, दूसरा वाला है, देखो पहला वाला जो दिया गया है वो ऐसा, दूसरा वाला दिया गया है वो भी वैसा, राइट, और तीसरा वाला जो है ऐसी लाइन है। सेम वे हमारे पास सेकेंड रो में भी वैसा ही, बट थोड़ा सा छोटा सा फिगर है, साइज थोड़ी छोटी हो गई। तीसरे में सिर्फ लाइन है, फिर और एक लाइन है, तो भैया यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पर भी लाइन आएंगी लेकिन थोड़ी छोटी लाइन, क्योंकि देख सकते हो यहाँ पे बड़ी लाइन, फिर साइज थोड़ा कम, अब यहाँ पे और थोड़ा सा आधी लाइन आ जानी चाहिए। तो आपके पास में <clears throat> बी और सी तो हो नहीं सकता क्योंकि वो लाइन नहीं है। ए और डी लाइन है लेकिन ए बड़ी लाइन है जो नहीं होगा, डी है जो छोटी सी लाइन है जो हम सिलेक्ट करेंगे। क्लियर है बच्चों? तो आपके पास में डी ऑप्शन जो है उसे सिलेक्ट किया जाएगा। समझ में आया बच्चों? तो your correct answer is option number D. तो ये भी हमारे पास इजी क्वेश्चन बनता हुआ। सर ऐसे इजी इजी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, क्यों नहीं आते हैं भाई? बिल्कुल आ सकते हैं। So you need to focus on this, इसलिए तो हम रिवाइज कर रहे हैं पूरे इंस्टीट्यूट के क्वेश्चंस, समझे बच्चों? चलो चलते हैं जल्दी से क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन नंबर एट कहता है, वापस दो रो दी गई है, वेरी गुड, छोटा क्वेश्चन हो गया। पहली इमेज है एक एल, मतलब दो लाइनें हैं, एक वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल। दूसरी इमेज है ट्रायंगल, ओ मतलब तीन लाइनें हैं। पहले दो लाइन थी, फिर तीन लाइनें हो गई, अब यहां पे स्क्वायर बन गया, मतलब चार लाइनें हैं। तो पहले दो लाइन, फिर तीन लाइन, फिर चार लाइन। अब दूसरी रो में देखते हैं। दूसरी रो में अगर हम देखें तो भैया एक दो तीन चार, पहले से चार लाइनें हैं।
दूसरी इमेज में देखें तो एक, दो, तीन, चार और बीच का एक पेट फाड़ के पांच लाइनें हो गई, मतलब ये यहाँ पे चार लाइनें, यहाँ पे पांच, तो अगली में छह लाइनें वाली इमेज चाहिए। नेक्स्ट में अगला जो इमेज आना चाहिए it should have six lines, six lines वाली इमेज होना, क्योंकि लाइनें एक एक करके बढ़ती जाएंगी। ऐसा क्वेश्चन के बिहेवियर से दिखाई दे रहा है बच्चों को। तो भैया आप देखें तो यहाँ पे कितनी लाइनें हैं, यहाँ पर भैया एक, दो, तीन, चार, पांच, तो भैया ए ऑप्शन रिजेक्ट हुआ। यहां पर कितनी लाइनें हैं बी ऑप्शन में, एक, दो, तीन, चार, स्क्वायर बन गया और दो डायगोनल्स, छह लाइनें हैं, तो मतलब बी ऑप्शन हमारा सिलेक्ट किया जाएगा, क्योंकि बी ऑप्शन में छह लाइनें वाला ऑप्शन है, हमें चाहिए वो लो। सी ऑप्शन में तो चार ही, पांच ही है, वो नहीं आएगा। डी ऑप्शन में तो गांव की इतनी सारी लाइनें हैं, वो भी नहीं आएगा। बी ऑप्शन ही हमारा करेक्ट आंसर होगा। समझ में आया सब बच्चों को? बी ऑप्शन जो है वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है गाइस? चलो ठीक है बेटा, तो ये था हमारे पास में क्वेश्चन नंबर एट का सही जवाब, राइट। चलो चलते हैं बेटा, हमारे पास आएंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। Clear? Select a suitable figure from the following four alternatives. अब यहां पे तीन रो है, पहली रो को देखें तो एक डब्बा है, वैसे हर डब्बे में एक डब्बा है, डब्बे पे डब्बा नहीं, डब्बे में डब्बा है। पहले डब्बे में चार डॉट्स है, दूसरे डब्बे में तीन डॉट्स है और तीसरे डब्बे में दो डॉट्स है। ये पहली रो का मैटर कंप्लीट हुआ। दूसरी रो को देखें तो पहले डब्बे में कितने डॉट है? पांच डॉट्स है। दूसरे डब्बे में चार डॉट्स है और फिर तीसरे डब्बे में तीन डॉट्स है। ये दूसरी रो खत्म हुई। अब ये दोनों रो को देख के समझ में आ रहा है कि डब्बे के अंदर जो डॉट्स होते हैं वो एक एक कम होते जा रहे हैं। चार डॉट, उसके बाद तीन डॉट, फिर दो डॉट, पांच डॉट, उसके बाद चार डॉट, उसके बाद तीन डॉट, इस तरीके से चल रहा है। अब अगर हम चलें भैया थर्ड रो की ओर, तो थर्ड रो में जो पहला बॉक्स है उसके अंदर कितने डॉट्स है, तो आप देख सकते हो भाई हमारे पास में ओवरऑल छह डॉट्स है, तो भैया छह डॉट्स। सेकंड वाले में आप देख सकते हैं पांच डॉट्स, और फिर क्वेश्चन मार्क में कितने डॉट्स होने चाहिए? चार डॉट्स होने चाहिए। तो चलो भाई चल के चार डॉट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया जाए। पहला वाला जी नहीं, दूसरा वाला जी नहीं, तीसरा वाला बिल्कुल नहीं, चौथा वाला जी हाँ, this is the correct answer. ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आवे, हम पहले डांस करेंगे फिर उसके बाद सॉल्व करेंगे, ठीक है बच्चों। तो आपके पास में क्वेश्चन नंबर नाइन का डी आंसर करेक्ट आंसर माना जाएगा। क्लियर है गाइस? चलिए ठीक है, अब हम चलते हैं आगे हमारे क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर टेन दो ही रो है, बढ़िया मजा आ गया। पहली रो को अगर हम देखें घूर के तो उसमें आपको एक छोटा सा डिजाइन कुछ इस प्रकार का नजर आएगा, बराबर। दूसरे इसमें अगर हम देखें तो वैसा ही डिजाइन लेकिन थोड़े से बड़े आकार में हो गया भाई। तीसरे में देखें तो भैया दो बड़े बॉक्सेस ही नजर आ रहे हैं, बराबर, कुछ ऐसे है और फिर नीचे ऐसे हैं, तो भैया आपके पास में साइज और बड़ा हो गया। अब अगर उसी बात को ध्यान रखते हुए अगर हम चलें तो यहां पर हमारे पास में पहला ऑप्शन जो है वो है कुछ स्टार मार्क शेप का, ठीक है भाई, स्टार मार्क शेप। दूसरा ऑप्शन है स्क्वायर शेप का। अब भाई इसमें तो कोई रिलेशन नजर नहीं आ रहा। आप देखो कि यहां पर आपके पास में एक, एक था, उससे दूसरा बना, दूसरे से तीसरा बना, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का रिलेशन था, लेकिन सेकंड रो में तो कोई रिलेशन ही नजर नहीं आ रहा भाई। यहां पे पहले एक सर्कुलर फॉर्मेट स्टार, दूसरा स्क्वायर फॉर्मेट, अब तीसरा क्या होगा we don't know that. तो चलते हैं ऑप्शंस को घूर से देखने के लिए। आपके पास में सर्कुलर स्टार आ चुका है तो उसे हम लोग नहीं लेंगे, ठीक है। उसके बाद में हम लोग देख सकते हैं दूसरा, वैसे अगर आप घूर के देखें तो एक रिलेशनशिप मैं आपको बताना चाहूंगा। आपका ऊपर वाली फर्स्ट रो में जो सेकेंड इमेज है, ठीक है, आपके पास में जो सेकेंड वाली इमेज है वो कुछ इस प्रकार की है। सेकेंड इमेज के अंदर फर्स्ट इमेज आ गई, देखो भैया ऐसा ही है क्या? फर्स्ट इमेज के अंदर सेकेंड इमेज आ गई, तब जाके आपके पास बन गई थर्ड इमेज। तो भैया हमारे पास फर्स्ट इमेज सेकेंड इमेज के अंदर चली जाएंगी तो बन जाएंगी थर्ड इमेज। ऐसा पहली रो में समझ में आया है। तो सेकेंड वाली रो में भी हम क्या करेंगे बच्चों, फर्स्ट वाली इमेज को सेकेंड इमेज के अंदर डाल देंगे तो बन जाएंगी थर्ड वाली इमेज। तो भैया हमारे पास में ये है सेकेंड वाली इमेज, फर्स्ट वाली इमेज उसके अंदर डाल दीजिए, तो भैया ये आपके पास में इस तरीके का आंसर होना चाहिए। First image goes inside the second image, that becomes your third image. तो ऐसा आंसर कौन सा दिख रहा है? ये दिखता है बेटा हमारे पास में ए ऑप्शन। तो सभी बच्चे ए ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। सर डी भी तो हो सकता है, लेकिन डी में वो जो स्टार है पूरा डार्क कलर का है, हमें डार्क कलर का नहीं चाहिए, that is जो क्वेश्चन में जितना है ब्लैंक उतना ही चाहिए। क्लियर है बच्चों? तो ये था बेटा आपके पास में आपका क्वेश्चन नंबर 10 जो कंप्लीट हुआ। क्लियर है गाइस? चलिए ठीक है, तो ये था बेटा हमारे पास में क्वेश्चन नंबर 10। चलो अब हम चलते हैं बेटा हमारे नेक्स्ट अगले टाइप के क्वेश्चंस की ओर, और हमारा अगले टाइप का क्वेश्चन है grouping of identical images. Grouping of identical images मतलब एक जैसे इमेजेस को कैसे ग्रुप करना है वो हमें देखना है। तो ये भी एक बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग इजी पार्ट है। तो यहां पर आपके सामने एक एग्जाम्पल है समझने के लिए, आपको कुछ छह या इमेजेस दी जाएंगी।
जो इमेजेस आपको हमेशा नंबर वन इमेज से चालू करनी है तो पहले नंबर की इमेज को नंबर वन रखा जाएगा। नंबर वन से इमेजेस जो मिलती है लाइन वाइज उसे उसके बाद रखिए। तरीके से आपको सीक्वेंसिंग करनी है। एक एग्जांपल करते हैं तब आपको क्लियर होगा। जैसे आप देख सकते हैं कि भाई आपके पास में इमेज जो है, पहली वाली इमेज है स्क्वायर, तो पहली इमेज को रख दिया, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं <clears throat> कि हमारे पास में अगली सिमिलर मिलती जुलती इमेज कौन होंगी, बराबर। तो आप देखेंगे कि भैया पहला वाला तो हमारे पास में स्क्वायर है, फोर्थ वाला सेकंड वाला ट्रायंगल है जी नहीं, थर्ड वाला अलग शेप है, फोर्थ वाला शेप स्क्वायर है तो वो आएगा, सेवेंथ वाला शेप है तो वो आएगा। तो वन से चालू करेंगे लेकिन वन से मिलता जुलता उसके बाद ऐसा रखना होगा। अब उसके बाद सेकंड वाला नंबर लेंगे, सेकंड वाला जो ट्रायंगल है, बताओ भैया अगला ट्रायंगल कौन सा है, नंबर सिक्स। <clears throat> उसके बाद अगला ट्रायंगल कौन सा है भैया, नंबर नाइन आ गया। सेम वे आपके पास में थर्ड और बचा हुआ जो है भैया इमेज फाइव और आखिरी में है आपके पास में एट। इस तरीके का आंसर आना चाहिए। तो इस सीक्वेंस में जो ऑप्शन होगा उसे आपको सिलेक्ट करना होगा। I hope you got the point. बड़ा आसान तरीके से हम लोगों ने डिस्कस किया इसको। बस इसी लॉजिक के हिसाब से आपको अब आगे के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना है। अलग अलग क्वेश्चंस आएंगे, प्रैक्टिस करेंगे हम तो आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से प्रैक्टिस होंगी, राइट। चलिए चलते हैं बेटा, हमारे पास में फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपके सामने एक डायग्राम है, वो हम डिस्कस करेंगे। आइए देखते हैं। Select the given figures into three sections using each figure only once. अब भैया ये तो क्वेश्चन थोड़ा गलत दिया हुआ है क्योंकि यहाँ पे छह ही फिगर है और ऑप्शंस में नौ फिगर्स बताई गई है। तो ये क्वेश्चन हम बोलेंगे भैया इंस्टीट्यूट ने हमें मिसप्रिंट करके दिया है। There are only six images, actually we should required nine images. तो भैया यहाँ पर आपके पास में आप सिलेक्शन कुछ कर नहीं सकते। फिर भी सेम कैटेगरी वाले सिलेक्ट करना भी होता तो भैया वन और फोर है, टू और थ्री है, फाइव और सिक्स है। हाँ, लेकिन एक एक और इमेज इसमें ऐड हो जाती जो कि हमारे पास दी नहीं गई है। क्लियर? चलो ठीक है बच्चों, चलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू की ओर। हाँ, क्वेश्चन नंबर टू में हमें अच्छा खासा नाइन इमेजेस अलग अलग दिए गए हैं, हमें उनमें सिमिलर इमेजेस को अलग से कैटेगराइज करना है। और ये बात तो आप जानते हैं कि शुरू हमेशा नंबर वन से होगा। तो लो भैया नंबर वन। अब आप नंबर वन में देखेंगे क्या है, एक ट्रायंगल है और उसी के साथ एक और ट्रायंगल है, मतलब ट्रायंगल पे ट्रायंगल। क्या है बेटा नंबर वन इमेज? ट्रायंगल पे ट्रायंगल। अब ये ट्रायंगल पे ट्रायंगल वाली सिमिलैरिटी वाली इमेज कौन सी बनती है? सेकंड वाली इमेज तो कोई एक अलग टाइप का कर्व है, थर्ड वाला सर्कुलर इमेज है, फोर्थ वाला है सर्कल पे सर्कल, हाँ ये हो सकता है भाई, जैसे ट्रायंगल पे ट्रायंगल है वैसे ये सर्कल पे सर्कल है। तो सर देखो थर्ड वाला भी तो सर्कल है, थर्ड वाला सर्कल नहीं है, वो सर्कुलर डिजाइन है, सर्कल नहीं है, ठीक है। थर्ड वाला is a circular design but not a circle पे सर्कल, ठीक है। हाँ लेकिन फर्स्ट इज ट्रायंगल पे ट्रायंगल, फोर्थ है सर्कल पे सर्कल, तो ये बन सकता है भाई। Fifth is again a curve, curve type का कुछ तो अलग से कीड़ा मकोड़ा बना है भाई। Then उसके बाद में हमारे पास में नंबर सिक्स, नंबर सिक्स में पेंटागन पे पेंटागन, पांच साइड वाले को पेंटागन बोलते हैं, तो पेंटागन पे पेंटागन, तो ये बन जाएगा हमारा अगला पार्ट। तो पहली कैटेगरी क्लियर हो गई है, पहली कैटेगरी क्लियर हो गई है बच्चों कि भैया ट्रायंगल पे ट्रायंगल, सर्कल पे सर्कल और पेंटागन पे पेंटागन। अब उसके बाद नंबर टू आएगा। टू जो है वो कुछ कर्व टाइप का, जार टाइप का है भाई, कर्व या जार टाइप का कुछ तो है। थर्ड जी नहीं, क्योंकि वो सर्कुलर डिजाइन है। फोर्थ हो गया। फिफ्थ ये भी कुछ जार टाइप का या सर्कुलर कर्व टाइप का है, तो ये सेकंड वाली कैटेगरी से मिलता जुलता है। सिक्स्थ नहीं, सेवेंथ है सर्कुलर डिजाइन। एट्थ ये भी एक जार टाइप का मिलता जुलता है, तो बेटा आपका एट्थ यहां आएगा। तो भैया ये सर्कुलर या जार कर्व्स वगैरह जो है वो हो गया एक साइड। Then third है सर्कुलर डिजाइन, सेवेंथ है सर्कुलर डिजाइन और नाइन्थ भी है सर्कुलर डिजाइन। तो आपका करेक्ट आंसर होना चाहिए भाई one four six two five eight three seven nine. Clear है? So one four six two five eight और थ्री सेवन नाइन, तो करेक्ट आंसर होगा one four six two five seven three eight nine. तो बेटा आपका <clears throat> सी ऑप्शन, बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर दिख रहा है। क्लियर है बच्चों? सो आपका बी ऑप्शन जो होगा three seven nine, that should be your correct answer. Clear है बच्चों? तो ये था बेटा आपके पास में आपका क्वेश्चन नंबर टू का आंसर, राइट। चलिए चलते हैं हम लोग बेटा क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री हमसे कह रहा है, आपके सामने नाइन इमेजेस दी गई है और ये जो नाइन इमेजेस है इसमें आपको अपना सीक्वेंसिंग वापस से करनी है, ठीक है। तो भाई क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास में है, मतलब ऑप्शन नंबर वन एक ट्रायंगल है, उसके अंदर एक और छोटा सा डार्क कलर का ट्रायंगल है। तो भैया बड़ा ट्रायंगल और उसके पैर पे चिपक के छोटा सा डार्क कलर का ट्रायंगल, तो ट्रायंगल के अंदर डार्क ट्रायंगल। दूसरा वाला है स्क्वायर के अंदर डॉट, तीसरा वाला है सर्कल के अंदर डार्क कलर का सर्कल, ये हो सकता है। सर देखो ना ट्रायंगल ट्रायंगल तीन बार है, हाँ लेकिन उसके अंदर की डिजाइन भी जरा देखो, शायद इंस्टीट्यूट उसके अंदर की डिजाइन के ऊपर ब्लफ करना चाहता है बच्चों को। बच्चे क्या करेंगे, सर पहला ट्रायंगल, पांच, चौथा ट्रायंगल, पांचवा ट्रायंगल, वाह तीन ट्रायंगल है, तीन स्क्वायर है, तीन सर्कल है, ऐसा नहीं है। उसके अंदर के डिजाइन के पैटर्न को भी देखो। तो ये पहला है हमारे पास में नंबर वन, एक बड़ा ट्रायंगल, उसके अंदर छोटा डार्क कलर का ट्रायंगल, ऐसा फीचर मिलना चाहिए। <clears throat> आप देख सकते हैं थर्ड वाला एक बड़ा सर्कल, उसके अंदर छोटा डार्क कलर का सर्कल, क्या ये पहला और तीसरे का फीचर मिल रहा है? जी हाँ।
फिर उसके बाद में आपके पास में fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, eighth आएगा। एक स्क्वायर है, उसके अंदर डार्क कलर का छोटा स्क्वायर। इस तरीके से आपके पास में वन, थ्री और एट जो है ये आपका पैटर्न बन गया। Then उसके बाद में दूसरा वाला है, अंदर एक डॉट, फिर पांचवा है, अंदर एक डॉट, सातवां है, अंदर एक डॉट, और बचे हुए फिर जो है बेटा हमारे पास में that is four, six and nine. Clear है बच्चों? तो ये था बेटा आपके पास में आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। सिंपल, चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। A series of figures given below and so and so. तो भैया यहां पर भी अब हमें नौ अलग अलग इमेजेस दिए गए हैं। अब इसमें हमें पहला नंबर तो पहला रखना ही पड़ेगा, बराबर। अब पहली इमेज में आप देखेंगे तो दो छोटे डॉट्स दिए गए हैं, जो सर्कल्स है डॉट्स, दो डॉट्स है। अब देखो भाई दो डॉट्स वाले इमेजेस कौन से हैं? Second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth. हाँ, एट्थ में दो डॉट है और नाइन्थ में दो डॉट है, मतलब दो डॉट वाले एक साथ। अब ये हो गए। अगला आएगा नंबर टू, भैया नंबर टू में एक डॉट है तो एक डॉट वाले ढूंढो, तो थ्री हो गया, थ्री के बाद में आ गया फाइव, तो ये आपके पास में सिंगल डॉट वाले आ गए। अब ट्रिपल डॉट वाले, तो भैया हमारे पास में नंबर फोर में तीन डॉट है, नंबर सिक्स में तीन डॉट है और नंबर सेवन में तीन डॉट है। तो ये है हमारे पास में एक लॉजिकल सीक्वेंस जो होना चाहिए। तो भैया हमने सिमिलर टाइप के जो इमेजेस थे उनको ग्रुप कर लिया इस तरीके से। तो ये बड़ा आसान सा सवाल सॉल्व हो चुका है। One eight nine, two three five and four six seven. तो आपका करेक्ट होना चाहिए वन एट नाइन वाला ऑप्शन, जो कि है बेटा आपका ऑप्शन नंबर बी। तो भैया बी ऑप्शन आपका सिलेक्ट हो गया। क्लियर है बच्चों? चलो ठीक है, अगला आता है बेटा आपके सामने question number five. Question number five में भी आपके पास में कुछ इमेजेस हैं, बस इसमें नंबर ऑफ लाइंस बेसिस पे करिएगा। पहली इमेज में कितनी लाइनें हैं? ए मतलब तीन लाइनें हैं। तीन लाइनें वाले इमेजेस को निकालो तो एक है, सेकंड नहीं, थर्ड आए है तो उसमें तीन इमेजेस हो गई, मतलब आपके पास में थर्ड। फिर उसके बाद में नंबर फोर, क्योंकि तीन तीन इमेजेस वाले को ग्रुप कर लिया, तीन तीन लाइन वालों को। अब उसके बाद में सेकंड में कितनी लाइनें हैं बेटा? पांच। तो फिर अगली पांच लाइनें नंबर पांच, अगली पांच लाइनें भैया आपके पास में नंबर नाइन, सिंपल। अब आपके पास में थर्ड इमेज तो हो गई है, फोर्थ इमेज भी हो गई है, फिफ्थ इमेज में आपके पास वो भी कंप्लीट हो गई है, सिक्स्थ इमेज में चार लाइन है, सेवेंथ इमेज में भी चार लाइन है और एट्थ इमेज में भी चार लाइन है। So your correct answer is one three four two five nine. कौन सा है भाई? ए ऑप्शन जो है बेटा वो <clears throat> One three nine, one three four, two five nine and आपके पास में सिक्स सेवन एट। तो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा बेटा आपके पास में ए ऑप्शन। क्लियर? सो बड़ा इजी था, तो भैया जो इजी वाले हैं उसमें हम ज्यादा टाइम ना इन्वेस्ट करते हुए फटाफट आगे चलेंगे। चलो नेक्स्ट आता है आपके सामने नंबर सिक्स। नंबर सिक्स थोड़ा सा अजीब सा दिख रहा है जी बिल्कुल, लेकिन नंबर वन पहला तो रखना पड़ेगा। नंबर वन कुछ एक पॉट टाइप दिख रहा है, टी पॉट बोलो या एक जो अपन गमले के जैसा होता है, फ्लावर पॉट टाइप होता है वैसा। तो भैया number one flower pot type दिख रहा है। ऐसा ही फ्लावर पॉट टाइप कौन सा और दिख रहा है? तो आप देख सकते हैं नंबर थ्री जो है वो भी कुछ एक फ्लावर पॉट टाइप दिख रहा है। थ्री, थ्री तो नहीं, सॉरी, फोर्थ जो है वो फ्लावर पॉट टाइप दिख रहा है। तो भैया फोर्थ वाला प्लॉट पॉट हो गया। उसके बाद अगर आप देखें तो आपके पास में अगला पॉट सेवेंथ नंबर टाइप का दिख रहा है, डिजाइनर पॉट। तो आप देख सकते हैं पहला वाला एक पॉट है, फिफ्थ, फोर्थ वाला भी एक पॉट है, फ्लावर पॉट टाइप जिसे आप कह सकते हो, और आपके पास में सेवेंथ वाला भी एक पॉट टाइप का डिजाइनर पॉट। तो ये वन फोर सेवन ग्रुपिंग होनी चाहिए। सेकंड वाला एक जार है, सेकंड वाला जार है, फिफ्थ वाला भी एक जार है और एट्थ वाला भी एक जार है। तो ये ग्रुपिंग हो गई और बची हुई ग्रुपिंग आप समझ गए। कुछ तो फ्लावर टाइप का डिजाइन है, थर्ड है, सिक्स्थ है और नाइन्थ है। This should be your correct answer. So one four seven, two five eight and three six nine. तो आपके पास में करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ए आंसर। क्लियर है बच्चों? चलो तो ये हो गया सिक्स्थ। आता है नंबर सेवन। बेचारा नंबर सेवन सिर्फ सात इमेजेस है उसके अंदर। छोटा क्वेश्चन। अब देखो भैया आपके पास में यहां पर क्या बोला है, पहली इमेज उसके अंदर सर्कल के अंदर छोटा सा वी है। ऐसा कोई डायग्राम है जिसके अंदर वी है? आ, हाँ भाई, थर्ड वाला है जिसके अंदर वी है। और कोई है? जी नहीं। तो वन और थ्री का एक ग्रुपिंग हो गया। फिर उसके बाद में नंबर टू सर्कल के अंदर छोटा सर्कल है। क्या ऐसा ही सर्कल के अंदर सर्कल वाला फैक्टर कोई है? जी हाँ, नंबर फोर स्क्वायर के अंदर स्क्वायर, नंबर फाइव भी आएगा ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल, ये हो गया भाई। फिर आता है हमारे पास में बचा हुआ सिक्स और सेवन, जिसके अंदर दो लाइनें एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है परपेंडिकुलर वे में। तो भैया आपके पास में one three two four five and then six और सेवन, तो ये आपका ऑप्शन है, that is D should be your correct answer. तो आपने डी को सिलेक्ट करना है मेरे बच्चों, राइट। चलो चलते हैं आगे, आता है नंबर एट। नंबर एट में भी आपको नौ इमेजेस है, ग्रुप करना है। <clears throat> इसमें बिल्कुल आई ट्विस्टिंग का खेल है। नंबर वन, नंबर वन के अंदर जो लाइनें हैं वो कर्व्स है। जो कर्व्स है वो भैया उनका मुंह अंदर की तरफ है और बाहर की तरफ वो ओपन हो रही है। दिख रहा है बेटा आपको? तो हमें ऐसे कर्व्स चाहिए जो बाहर की तरफ ओपन है और अंदर की तरफ उनका फेस है, या उनका जो, अ, सर्कल का जो कर्व हेड होता है, हेड कर्व में एक हेड होगा तो वो हेड जो है वो अंदर की तरफ है। देख सकते हैं आप लोग, ये ऐसा एक दूसरे की तरफ हेड है। तो भैया आपके पास में ऐसा वाला डायग्राम चाहिए जिसमें एक दूसरे की तरफ हेड हो कर्व का। तो भैया आपके पास में दूसरा वाला भी है, बराबर। तो पहला है दूसरा है, तो पहला और दूसरा दोनों एक दूसरे की तरफ कर्व है और फिफ्थ वाला जो है वो भी सेम टाइप का है। तो कर्व्स है एक दूसरे की तरफ हेड्स। Then third वाले पे आएंगे जिसमें वापस कर्व है लेकिन हेड अपोजिट डायरेक्शन में है, ऐसे इस तरीके से। तो भैया ऐसा ही सेवेंथ है और ऐसा ही एट्थ है। अब बचा कुछ आप देख लो, फोर्थ, then उसके बाद सिक्स्थ और वो नाइन, उसके अंदर एंगल्स और लाइंस बने हुए हैं। तो भैया ये आसान सा सवाल क्वेश्चन नंबर एट जो हमारा आंसर आना चाहिए one two five three seven eight वाला आंसर, जो कि आंसर ए दिखाई दे रहा है। क्लियर है बच्चों? So that was an easy question. Question number nine, question number nine तो भैया नंबर ऑफ लाइंस के बेसिस पे है। यहाँ पे दो लाइनें हैं तो भैया ये तो आप होमवर्क कर लीजिए, very easy. Question number ten की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है भाई आप देख सकते हो कि हमारे पास में पहली जो इमेज है उसमें तो कुछ कोई स्पेसिफिक पैटर्न नहीं समझ रहा। हाँ, दूसरी वाली जो इमेज है भैया वो ट्रायंगल है, मतलब पैरेललोग्राम है, लेकिन उसके अंदर परपेंडिकुलर दो डायग्राम्स है। तो अपन पहले सेकंड वाले टाइप के इमेजेस को ढूंढ लेते हैं। सेकंड वाला देखो, सेकंड वाला जो है उसके अंदर दो लाइनें एक दूसरे को इंटरसेक्ट हो रही है परपेंडिकुलर वे में। ऐसा कौन सा है और देख सकते हैं फिफ्थ और ऐसा है सिक्स्थ। तो सेकंड, फिफ्थ और सिक्स्थ में अंदर जो लाइनें हैं वो परपेंडिकुलर लाइनें एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है, तो ये एक टाइप का हो गया। थर्ड वाला देख लो, थर्ड वाले में आप देख सकते हो, <clears throat> no third वाला, अब फोर्थ वाला देखो, फोर्थ वाले में एक बड़ा स्क्वायर है, उसको चिपक के छोटा स्क्वायर। Then seventh वाले में एक पैरेललोग्राम, उसको चिपक के छोटा पैरेललोग्राम। एट्थ वाले में एक हमारे पास में अलग से पेंटागन, उसको चिपक के छोटा सा पेंटागन। मतलब ये ग्रुपिंग है, ये एक ग्रुपिंग है। अब जिसमें कोई अता पता लापता है वो पहली वाली ग्रुपिंग कर लो, वन थ्री और नाइन, जिसमें इमेज ऐसा है कि एक ज्योमेट्रिक शेप के अंदर दूसरी ज्योमेट्रिक शेप है। तो भैया यहां पे हम लोग वन थ्री नाइन को करेंगे ग्रुप, तो आपका आंसर होना चाहिए one three nine, two five six and then four seven eight. तो भैया आपके पास में आंसर जो भी होगा one three nine two five six, मतलब ए आंसर ही करेक्ट होगा। क्लियर है बच्चों? तो यह है बेटा आपके पास में आपके इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। डन। तो ये था बेटा आपके पास में आपका क्वेश्चन जिसमें टाइप हमने देखा कि ग्रुपिंग्स, ग्रुपिंग्स कैसे करते हैं। क्लियर है गाइस? ओके।